चिंता, ध्रिना और ईश्या को दूर करते हैं गौतम बुद्ध के अन्मोल विचार गौतम बुद्धा के अन्मोल विचार, गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भा सिखाया गौतम बुद्ध के अन्मोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सखल और आगे बढ़ने की प्रेरना देते हैं गौतम बुद्धा के अन्मोल विचार महात्मा गौतम बुद्ध बौध धर्म के संस्तापक थे उनका असली नाम सिधार्थ था गौतम बुद्ध का जन्म नेपास धितलुम्बिनी में 563 विन इसा पूर्व में एक राच परिवार में हुआ था एक राच परिवार जन्म लेने के बाद भी उन्होंने अपना पूरा जीवन समाज कल्यान और ध्यान में लगा दिया गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भाव सिखाया गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और आगे बढ़ने की प्रेड़ना देते हैं यदि आप अपने जीवन में ग्यान का प्रकाश चाहते हैं और जीवन को बहतर तरीके से जीना चाहते हैं तो रुजाना सुभे महात्मा बुद्ध के अनमोल विचार को एक बार जरूर पढ़ें ये रहे महात्मा बुद्ध के अनमोल विचार 1. जीवन में हजारों लड़ा या जीतने से बहतर स्वयम पर विजय प्राप्त करना है. यदि स्वयम पर विजय प्राप्त कर लिया तो फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी. इसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता. 2. बुद्ध कहते हैं कि इंसान जैसा सोचता है, उसकी सोच जैसी होती है वह वैसा ही बना जाता है. कोई मनुष्य बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे कष्ठ ही मिलता है. वहीं यदि कोई व्यक्ति शुद्ध विचारों के साथ बोलता या काम करता है, तो उस से दुनिया की हर बड़ी चीजों को जीता जा सकता है. 4. भविश्य के बारे में सपने देखकर अभी से मत उलजो. भोतकाल के समय को याद करके पच्चताने से अच्छा है, अपने वर्तवान में खुश रहो. खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका यही है. 5. जिस तरह से एक जलता हुआ दिया हजारों लोगों को रौशनी देता है, ठीक वैसे ही खुशियां बाटने से आपसने प्यार बढ़ता है. खुशियां बांटने से हमेशा बढ़ती हैं. खभी कम नहीं होती हैं. 6. बुद्ध के अनुसार जंगली जानवर की अपेक्षा कप्टी और दुष्ट मित्र से डरना चाहिए. जंगली जानवर आपके शरीर को नुकसान पहुँचा सकता है, लेकिन बुरा मित्र आपकी बुद्धी को नुकसान पहुँचाता है. 1. यदि किसी समस्या का समाधान मिल सकता है तो चिंता किस बात की जाए? यदि आपकी समस्या का समाधान नहीं भी मिल रहा है तो चिंता करने से आपको कोई लाब नहीं मिलेगा. विना स्वास्थे के जीवन बिलकुल बेकार है वह केवल एक पीडा की स्थिती और मौत के समान जीवन है अगर आप सच में खुद से प्यार करते हैं तो आप कभी भी किसी को दुख नहीं पहुचा सकते यदि आप अपना मार्ट नहीं बदलेंगे तो निश्चित ही आप वही पहुच चाएगे जहां से आप जा रहे हैं 5. बुध का कहना था कि मैं कभी नहीं देखता कि क्या किया जा चुका है मैं हमेशा यह देखता हूँ कि अभी और क्या किया जाना बाकी है 6. आप चाहे जितना भी शान्ती को तालाश लेए लेकिन असली शान्ती आपको अपने ही अंदर मिल सकती है 7. ख्रोध को शान्ती से जीतो, बुराई को अच्छाई से जीतो और जूट बोलने वालों को सच बोल कर जीतो 8. जैसे मुम्बती के बिना आग नहीं जलती उसी प्रकार मनुश्य भी अध्यात्मिक जीवन के बिना नहीं जी सकता 9. यदि आप मोक्ष बाना चाहते है थे उसके लिए आपको स्वयम ही अपने मन को काबू कर प्रयास करने होंगे 10. जब आप ख्रोध करते हैं तो उससे आपका ही नुकसान होता है ख्रोध करना जलते होई कोईले को अपने हथेली पर रखने की तरह है जिसे आप दूसरे की और फेकना चाहते हैं लेकिन स्वयम को ही नुकसान पहुचाते है 11. हजारों लड़ाई लड़ने से अच्छा है खुद पर विजय हासल करना फिर जीप खुद की होती है जिसे कभी कोई छीन नहीं सकता 12. जो करना है आज ही करे क्या पता कल सिंदगी रहे ना रहे 13. अगर लापरवा होते हैं तो नरम खाव से भी हाथ छिल सकते हैं इसी प्रकार धर्ण के प्रती की गई लापरवा ही हमें नर्ग के दरवाजे पर ला सकती है 14. हमारा शरीर सबसे जरूरी है इसलिए इसे हमेशा अपने शरीर को स्वस्त रखे और इसका पूरा ख्याल रखे 15. अगर आप सही दिशा में चल रहे हैं तो आपका काम है उस रास्ते में निरंतर करना 16. जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वह सीखने की कोशिश नहीं करते जबकि समझदार इंसान हमेशा निडर और साहसी होता है जो समय आने पर ही बोलते हैं 17. घर्ब मिलना तो अनिवार्य है फिर आपके हाथ में है दुखी होना न होना 18. अगर बुराई को मार देनी है तो अच्छाई को बढ़ावा दीजिए और खुद के अंदर अच्छे विचार रखे 19. खुशी पाने का कोई भी रास्ता नहीं है बलकि खुद खुश रहना सबसे बड़ी खुशी होती है 20. अपनी मंजिल खुद ही ढूंड़े और उसका रास्ता भी खुद ही दे करे 21. हमेशा सोच समझ कर ही दूसरों पर भरोसा करे 22. ज्यानी व्यक्ती की कभी भी मृत्यों नहीं होती उनका ज्यान का प्रकाश हर चगें मौजूद होता है 23. पूरी दुनिया में अंधेरा चाहे कितना भी जोड लगा ले लेकिन एक मौमबत्ती की रोशनी को वह कभी नहीं मिटा सकता 24. हमारा दिमाग ही सब कुछ है जैसा हम सोचते हैं वैसा हमारे साथ होता था 25. बुरे व्यक्ती को अच्छाई से भी जीता जा सकता है 26. जो आज हम कर रहे हैं वही हमारे लिए सबसे ज्यादा इहम होता है 27. हर इंसान को सजा से डर लगता है सभी लोग मौद से डरते हैं सभी को अपने सामान समझे किसी को छोटा न समझे किसी भी जीव जन्तु को ना मारे 28. हमारी इच्छाएं हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है इसलिए खुद पर काबू रखे ज्यादा पाने का प्रयास न करें 29. हमारी जीब एक हतियार के समान है जो इंसान को उसका खून निकाले बिना ही उसे खायल कर देती है 30. आप चाहे कितनी भी अच्छी बातों को पढ़लो या फिर सुनलो जब तक आप इन बातों का अमल नहीं करते तब तक इन बातों का कोई फायदा नहीं है 31. अतीत के बारे में मत सोचो और नहीं भविश्य के बारे में सोचो वर्टमान में जियो 32. हर सुभे हर इनसान जनल लेता है आज हम पूरे दिन में क्या करेंगे या बहुत माइने रखता है 33. एक दिन एक जीवन को बदल सकता है उसी तरह एक जीवन पूरे विश्व को बदल सकता है 34. हम अपने भाग्य के मालिक खुद है हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले ही हमारी मृत्यू होती है इसलिए खुद का रास्ता खुद ही चुने 35. जो व्यक्ति जागा हुआ है उसके लिए राद बहुत लंबी है जो ठका हुआ है उसके लिए दूरी बहुत लंबी है जो मूरव धर्म नहीं जानता उसके लिए जीवन ही लंबा है 36. व्याप्ति के लिए जुनून से बढ़कर कोई आग नहीं, उसी तरह मूर्खता जैसा कोई जाल नहीं है और लालट जैसी कोई धार नहीं है 37. अगर आपके अंदर दया नहीं है तो आपका जीवन पूरी तरह नश्ट है 38. खुशिया कभी भी पैसों से नहीं खरीदी जा सकती बलकि इस बात पर निर्भर करता है कि आप कैसा महसूस कर रहे हो आपक व्यभार हर किसी के साथ किस प्रकार का है 39. अग्यानता ही सबसे बड़ी काली रात होती है 40. बून-बून से खड़ा भरता है इसलिए आपने घड़े को भरने के लिए मेहनत निमंतरन करती रहनी चाहिए परिशानियों से डरे नहीं, उनका सामना करें, गौतम बुथ को शामवी नगर में रह रहे थे वहां की रानी गौतम बुथ का अलग-अलग करीकों से अपमान करती थी रानी ने अपने कुछ लोग बुथ को अपमानत करने के लिए और परिशान करने के लिए उनके पीछे लगा दिये थे रानी के आदेश पर वे सभी लोग बुद्ध का विरोध कर रहे थी, लेकिन बुद्ध ने किसी से कुछ नहीं कहा उस समय बुद्ध के साथ उनका एक शिश्य भी था, उसका नाम था आनंद आनंद ने बुद्ध से कहा, मैं लगातार देख रहा हूँ कि ये लोग चान बूझकर हमारा अपमान कर रहे हैं जहां हमारा अपमान होता है, ऐसी जगय हमें नहीं रुपना चाहिए बुद्ध ने आनंद से पूछा, हम कहा जाएंगे आनंद ने कहा, किसी और जगय चले जाएंगे जहां ऐसे लोग ना हो बुद्ध बोले, अगर वहाँ भी ऐसी ही परिशानियों बनी, तो फिर कहा जाएंगे? और हम कब तक भागते रहेंगे? अपमान भी एक समस्या है हम अहिंसा, धैरे के साथ बिनम्रता और शालिंता से ऐसे लोगों का सामना करेंगे बुद्ध की सीख परिशानियां हर जगर हैं, हम परिशानियों से बच नहीं सकते इसलिए समस्या चाहे कैसी भी हो, हमें उसका सामना करना चाहिए किसी व्यक्ति के लिए पहले से ही कोई राय ना बनाए कौतम बुद्ध गा एक खास शिश धमाराम आश्रम में अपना काम करता और काम पूरा होने के बाद वह इकांट में चला जाता था वह किसी से ज्यादा बात चीट भी नहीं करता था जब धमाराम एकांट में ज्यादा रहने लगा तो अन्य शिश्यों को लगा कि इसे खमंड हो गया है शिश्यों ने बुद्ध से धमाराम की शिकायते करनी शुरू कर दी एक दिन बुद्ध ने धमाराम से सभी शिश्यों के सामने पूछा तुम ऐसा क्यों करते हो धमाराम बोला आपने कहा है कि कुछ तिनों में आप ये संसार छोड़े देंगे तो मैंने ये विचार किया है कि जब आप चले जाएंगे तो हमारे पास सीखने के लिए क्या रहेगा इसलिए मैंने ये तय किया कि मैं एकान्त और मौन को समझ लूँ ठीक से सीख लूँ ये दो काम आपके जीते जी मैं करना चाहता हूँ बुद्ध ने अन्य शिश्यों से कहा तुम सभी ने देखा कुछ और समझा कुछ तुम्हारी आदत है कि तुम दूसरों की बुराई करते हो इसलिए तुम सभी ने धमाराम की अच्छी बात को भी गलत रूप में लिया बुद्ध की सीख हमें किसी व्यक्ति को ठीक से जाने बिना उसके बारे में कोई राय नहीं बनानी चाहिए अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते हैं तो घमन छोड़ दे एक दिन बुद्ध की शिश्य आनन्द ने पूछा आप प्रवचन देते समय उंचे स्थान पर बैठते हैं और सुनने वाले नीचे बैठते हैं ऐसा क्यों? बुद्ध ने आनन्द से कहा एक बात बताओ क्या तुमने कभी किसी ज़र्ने से पानी पिया है? आनन्द बोला हाँ मैंने ज़र्ने से पानी पिया है बुद्ध ने पूछा तुमने पानी कैसे पिया? आनन्द ने कहा, जर्णा उपर से बह रहा था, मैं जर्णे के नीचे खड़ा हो गया और पानी पी लिया बुद्ध बोले, अगर जर्णे से पानी पीना है तो नीचे ही खड़े होना पड़ेगा जो सत्संग, कथा या प्रवचन होता है, उसमें कहने वाला उपर बैठता है उस कथा का संदेश ग्रहन करना है तो सुनने वाले को नीचे ही बैठना होगा नीचे बैठने से हमारे स्वभाव में विनम्रता आती है, हमें अच्छी बातों को जीवन में उतारने की प्रेणा मिलती है ऐसा करने से हमारा घमन दूर होता है बुद्ध की सीख अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले अहंकार छोड़ देना चाहिए इसके बाद विनम्रता के साथ ही अच्छी बातों को जीवन में उतारा जा सकता है गौतम बुद्ध की कहानी, डान की महिमा, भगवान बुद्ध का जब पागली पुत्र में शुभागमन हुआ तो हर व्यक्ति अपनी अपनी सामपतिक स्थिती के अनुसार उन्हें उभार देने की योजना बनाने लगा राजा बिम्विसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रतनों ने पेश किये गुद्ध देव ने सबको एक हाथ से सहर्ष स्थिकार किया इसके बाद मंत्रियों, सेठों, सहुकारों ने अपने अपने उभार उन्हें अर्पित की और गुद्धदेव ने उन सब को एक हाथ से स्विकार कर लिया इतने में एक बुढिया लाठी टेकते वहां आई गुद्धदेव को प्रणाम पर वह बोली भगवन, जिस समय आपके आने का समाचार मुझे मिला, उस समय में यह अनार खा रही थी मेरे पास कोई दूसरी चीज न होने के कारण मैं सत्खाय फल को ही ले आई हूँ यदि आप मेरी इस तुछ भेट स्विकार करी, तो मैं अहो भाग्य समझूँगी भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल ग्रहन किया राजा बिम्बिसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुद्ध देव से कहा भगवन, शमा करें एक प्रश्न पोचना चाहता हूँ हम सबने आपको कीमती और बड़े-बड़े उफार दिये जिन्हें आपने एक हाथ से ग्रहन किया लेकिन इस बुड़िया द्वारा दिये गए छोटे इगन चूटे फल को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया ऐसा क्यों? यह सुन बुद्धदेव मुस्कराय और बोले, राजन, आप सबने अवर्श्य बहुमोले उपहार दिये हैं किन्तु यह सब आपकी संपत्ति का दस्वा हिस्सा भी नहीं है आपने यह दान दीनों और गरीबों की भलाई के लिए नहीं किया है इसलिए आपका यह दान सात्विक दान की श्रेनी में नहीं आ सकता इसके विपरीत इन्होंने अपने मुह का पौर ही मुझे दे डाला है भले ही यह बुढिया निर्धन है लेकिन इसे संपत्ति की कोई लालसा नहीं है यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले हृदय से दोनों हाथों से स्वीकार किया है गौतम बुध की कहानी जीवन में सब्र का महत्व बहुत पुरानी बात है जब महत्मा गौतम बुध पूरे भारत वर्ष में घूम घूम कर बौध धर्म की शिक्षाओं का प्रसार कर रहे थे धर्म प्रचार के सिलसिले में वे अपने कुछ अनुयाईयों के साथ एक गाउम में घूम रहे थे खाफी देर तक भ्रमन करते रहने से उन्हें प्यास लगने लगी थी प्यास परती देख उन्होंने एक शिश्य को पास के गाउम से पानी लाने के लिए कहा शिश्य जब गाउं में पहुचा तो उसने देखा कि वहाँ एक छोटी सी नदी बह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्त्र साफ कर रहे थे और कई अपने गायों को नहला रहे थे इस कारण नदी का पानी काफी गंदा हो गया था शिश्य को नदी के पानी का ये हाल देख लगा कि गुरुजी के लिए ये गंदा पानी ले जाना उचित नहीं होगा इस तरहे वह बिना पानी की ही वापस आ गया लेकिन इधर गुरुजी का तो प्यास से गला सुखा जा रहा था इसलिए पुनहे उन्होंने पानी लाने के लिए दूसरे शिश्य को भेजा इस बार वह शिश्य उनके लिए मट्के में पानी भर कर ले आया यह देख महात्मा बुद्ध थोड़ा आश्चरे अचकित हुए उन्होंने शिश्य से पूछा गाव में बहने वाली नदी का पानी तो गंदा था फिर ये पानी कहां से लाए शिश्य बोला हाँ गुरुजी उस नदी का जल सच में बहुत गंदा था परन्तु जब सभी अपना कारे खत्म करके चले गए तब मैंने कुछ देर वहाँ ठेर कर पानी में मिली मिटी को नदी के तल में बैठने का इंतजार किया जब मिटी नीचे बैठ गई तो पानी साफ हो गया मैं वही पानी लाया हूँ महात्मा बुध शिष्य का यह उत्तर सुनकर बहुत खुश हुए तथा अन्य शिष्यों को एक शिक्षा दी की हमारा जीवन भी नदी के जल जैसा ही है जीवन में अच्छे कर्म करते रहनी से यह अमेशा शुद बना रहता है परन्तु अनेकों बार जीवन में ऐसे भी ख्षनाते हैं जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से खिर जाता है ऐसे अवस्था में जीवन समान या पानी भी गंदा लगने लगता है गौतम बुध की कहानी अपने दुखों का कारण आप ही है एक समय की बात है भगवान बुध एक नगर में भ्रमन कर रहे थे उस नगर के आमनागरिकों के मन में बुध के विरोधियों ने ये बात बैठा दी थी कि वह एक ठोंगी है और हमारे धर्म को भरष्ट कर रहा है इस वजए से बहा के लोग उन्हें अपना दुश्मन मानते थे जब नगर के लोगों ने बुध को देखा तो उन्हें भला पुरा कहने लगे और बद्धुआएं देने लगे गौतम बुध नगर के लोगों की उलाहने शांती से बिना कुछ बोले सुनते रही लेकिन जब नगर के लोग बोलते बोलते थक गए तो महात्मा बुध बोले क्षमा चाता हूँ लेकिन अगर आप लोगों की बाते खत्म हो गई है तो मैं यहां आ जाओ भगवान बुध की यह बात सुन बहा के लोग बड़े आश्चरे अच्कित हुए वही खड़ा एक आदमी बोला ओ भाई हम तुम्हारा गुनगान नहीं कर रहे हैं हम तो तुम्हें गालियां दे रहे हैं क्या तुम पर इसका कोई असर नहीं होता बुध बोले आप सब मुझे चाहे जितनी गालियां दो मैं उन्हें सीकारूंगा ही नहीं आपके गालियां देने से मुझे पर कोई असर नहीं पड़ता जब तक कि मैं उन्हें स्विकार नहीं करता बुध आगे बोले और जब मैं इन गालियों को स्विकार ही नहीं करूंगा तो यह कहां रह जाएगी निश्चित ही आपके पास बुध की सीक बुध के जीवन का यह छोटा सा प्रसंग हमारे जीवन में एक नया परिवर्टन ला सकता है क्योंकि बहुत से लोग अपने दुखों का कारण दूसरों को मानते हैं जोकि अच्छी बात नहीं है ऐसा कर हम स्वयम के लिए ही गढढ़ा खोद रहे होते है यह सब हमपर निर्भर है कि हम लोगों की नेगिटिव बातों को कैसे लेते है उन्हें स्वीकार कर रहे है या नकार रहे है गौतम बुध की कहानी इस दुनिया में कोई करीब नहीं एक समय की बात है भगवान गौतम बुध एक काव में धर्म सभा को संबोधित कर रहे थे लोग अपने विभिन परिशानियों को लेकर उनके पास जाते और उसका हल लेकर खुशी-खुशी वहां से लोटते उसी गाउं के सड़क के किनारे एक गरीब रत्ती बैठा रहता तथा महात्मा बुध की उपदेश शिवर में आने जाने वाले लोगों को बड़े ध्यान से देखता उसे बड़ा आश्चर्य होता कि लोग अंदर तो बड़े दुखी चेहरे लेकर जाते हैं इन जब बापस आते तो बड़े खुश और प्रसंद दिखाई देते हैं उस गरीब को लगा कि क्यों न वो भी अपनी समस्या को बुध के समक्ष रखे मन में यह विचार लिए बहभी महात्मा बुध के पास पहुचा लोग लाइन से खड़े होकर अपनी समस्या को बता रहे थे जब उसकी बारी आई तो उसने सबसे पहले महात्मा बुध को प्रनाम किया और फिर कहा भगवान इस गाउम में लगभग सभी लोग खुश और समरिद है फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ इस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तुम गरीब और निर्धन इसलिए हो क्योंकि तुमने आज तक किसी को कुछ दिया ही नहीं इस पर वह गरीब व्यक्ती बड़ा आश्चरे अचकित हुआ और बोला भगवान, मेरे पास भला दूसरों को देने के लिए क्या होगा मेरा तु स्वयम का गुजारा ही बहुत मुश्किल से हो पाता है लोगों से भीक मांग कर अपना पेड भरता हूँ भगवान बुद्ध कुछ तेर शांत रहे फिर बोले तुम बड़े अज्ञानी हो और उके साथ पाटनी के लिए ईश्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है मुस्कुराहर दी है जिससे तुम लोगों में आशा का संचार कर सकते हो मुक्तिया है ताकि लोगों से दो मीठे शब बोल सकते हैं उनकी प्रशंसा कर सकते हो दो हाथ दिये है लोगों की मदद कर सकते हो इश्वर ने जिसको ये तीन चीजे दी है वह कभी गरीब और निर्धन हो ही नहीं सकता निर्धन्ता का विचार आद्मी के मन में होता है यह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो कभी भी मन में निर्धन्ता का भाव उत्पन न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी भगवान बुद का संदेश सुनकर उस आद्मी का चहरा चमक उठा उसने इस उपदेश को अपने जीवन में उतारा जिससे वह फिर कभी दुखी नहीं हुआ बुद की सीक बुद बताते हैं कि केवल धन अच्छा घर होना ही अमीर होना नहीं कहलाता बलकि एक अच्छा इंसान होना सब की सहायता करना ही असल जीवन का मंतर है निर्धन्ता का विचार आत्मी के मन में होता है यह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो कभी भी मन में निर्धन्ता का भाव उत्पन्न होने दोगरी भी अपने आप दूर हो जाएगी एक व्रिध भिक्षू और एक युवा भिक्षू दोनों नदी किनारे से चले जा रहे थे तभी उन्होंने देखा कि एक युवती नदी में डूब रही है और बचाओं बचाओं के लिए आवाज दे रही है युवा भिक्षु तुरंत नदी में कृदा और युवती को नदी से बाहर निकाल लाया इस तरह से उसने उस युवती को बचा लिया इतने में वृध भिक्षु गरम हो गए अरे तुमने उस महिला को छू लिया अब मैं तुम्हें बुध से कहूंगा और तुम्हें दंड प्रायश्चित दिलवाऊंगा दोनों बुध के सामने पहुँचे वृध भिक्षु ने कहा भंते इसको दंड मिलना चाहिए बुध ने पूछा क्यों? वृत्ध भिक्षु ने कहा इस बात का कि इसने यूवती को उठा कर नदी से बाहर रखा इसने उसे चू लिया, इसका ब्रहमचर्य नहीं रहा इसलिए इसे प्रायश्चित मिलना चाहिए बुद्ध ने कहा प्रायश्चित पहले तुम ले लो मैं, मैं किस बात का प्रायश्चित लूँ विसमय से उसने पूछा बुद्ध ने कहा इसने तो उस महिला को उठा कर वहां ही रख दिया पर तुम तो उसे अपने मानस में उठा कर यहां तक ले आये तुम्हारे मन में अभी भी यह है तुम इतनी देर से उसे ढो रहे हो इसने तो वहां रखा और भूल भी गया सुनो, मैं तुम्हें परिणामों की निर्मलता के लिए यह चार उपाय बताता हूँ एक, हमेशा मन को स्वस्त रखना दूसरों के बारे में विकृत नहीं करना महत्मा बुद्ध को एक सभा में भाशन करना था जब समय हो गया तो महत्मा बुद्ध आये और बिना कुछ बोले ही वहां से चल गए तक्रीबन एक सौ पचास के करीब शोता थे दूसरे दिन तक्रीबन सौ लोग थे पर फिर उन्होंने ऐसा ही किया बिना बोले चले गए इस बार पचास कम हो गए तीसरा दिन हुआ साठ के करीब लोग थे महत्मा बुद्ध आये इधर उधर देखा और बिना कुछ कहे वापिस चले गए चौथा दिन हुआ तो कुछ लोग और कम हो गए तब भी नहीं बोले जब पांचवा दिन हुआ तो देखा सिर्फ चौदा लोग थे महत्मा बुद्ध उस दिन बोले और चौदो हो लोग उनके साथ हो गए किसी ने महत्मा बुद्ध को पूछा आपने चार दिन कुछ नहीं बोला इसका क्या कारण था तब बुद्ध ने कहा मुझे भीड नहीं काम करने वाले चाहिए थे यहाँ वो ही टिक सकेगा जिसमें धैर्य हो जिसमें धैर्य था वो रह गए केवल भीड ज्यादा होने से कोई धर्म नहीं फैलता है समझने वाले चाहिए तमाशा देखने वाले रोज इधर उधर ताक जाक करते है समझने वाला धीरज रखता है कई लोगों को दुनिया का तमाशा अच्छा लगता है समझने वाला शायद एक हजार में एक ही हो ऐसा ही देखा जाता है राजग्रह पत पर जा रहे गौतम बुद्ध ने देखा एक ग्रहस्त भीगे वस्त्र पहने सभी दिशाओं को नमस्कार कर रहा था बुद्ध ने पूछा महाशय इन छे दिशाओं की पूजा का क्या अर्थ है यह पूजा क्यो करनी चाहिए ग्रहस्त बोला यह तो मैं नहीं जानता बुद्ध ने कहा बिना जाने पूजा करने से क्या लाब होगा ग्रहस्त ने कहा भनते आप ही क्रिपा करके बतलाएं की दिशाओं की पूजा क्यो करनी चाहिए तथागत बोले पूजा करने की दिशाए भिन्न है माता-पिता और ग्रहपती पूर्व दिशा है आचार्य दक्षिन, स्त्री पुत्र और मित्र आदी उत्तर दिशा है सेवक नीची तथा श्रवन ब्राह्मन उन्ची दिशा है इनकी पूजा से लाब होता है ग्रहस्त बोला और तो ठीक, भनते परंतु सेवकों की पूजा कैसे? वे तो स्वयम मेरी पूजा करते हैं बुद्ध ने समझाया, पूजा का अर्थ हात जोड़ना, सर जुकाना नहीं सेवकों की सेवा के बदले उनके प्रतीस नहवात सल्य ही उनकी पूजा है ग्रहस्त ने कहा, आज आपने मुझे सही दिशा का ज्यान कराया चिंता, घ्रिणा और ईश्या को दूर करते हैं गौतम बुद्ध के अनमोल विचार गौतम बुद्ध के अनमोल विचार, गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भास सिखाया गौतम बुद्ध के अन्मोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सखल और आगे बढ़ने की प्रेड़ना देते हैं गौतम बुद्धा के अन्मोल विचार महात्मा गौतम बुद्ध बौध धर्म के संस्थापक थे उनका असली नाम सिध्धार्प था गौतम बुद्ध का जन्म नेपास धितलुम्बिनी में 563 विन इसा पूर्व में एक राच परिवार में हुआ था एक राच परिवार जन्म लेने के बाद भी उन्होंने अपना पूरा जीवन समाज कल्यान और ध्यान में लगा दिया गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भाव सिखाया गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और आगे बढ़ने की प्रेड़ना देते हैं यदि आप अपने जीवन में ग्यान का प्रकाश चाहते हैं और जीवन को बहतर तरीके से जीना चाहते हैं तो रुजाना सुभे महात्मा बुद्ध के अनमोल विचार को एक बार जरूर पढ़ें ये रहे महात्मा बुद्ध के अनमोल विचार 1. जीवन में हजारों लड़ाया जीतने से बहतर स्वयम पर विजय प्राप्त करना है. यदि स्वयम पर विजय प्राप्त कर लिया तो फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी. इसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता. 2. गुद्ध कहते हैं कि इंसान जैसा सोचता है, उसकी सोच जैसी होती है वह वैसा ही बना जाता है. कोई मनुष्य बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे कष्ठ ही मिलता है. वहीं यदि कोई व्यक्ति शुद्ध विचारों के साथ बोलता या काम करता है, तो उस 4. भविश्य के बारे में सपने देखकर अभी से मत उलजो. भोतकाल के समय को याद करके पच्चताने से अच्छा है अपने वर्तमान में खुश रहो. खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका यही है. 5. जिस तरह से एक जलता हुआ दिया हजारों लोगों को रौशनी देता है. ठीक वैसे ही खुशियां बाटने से आपसने प्यार बढ़ता है. खुशियां बांटने से हमेशा बढ़ती हैं. खभी कम नहीं होती हैं. 6. बुद्ध के अनुसार जंगली जानवर की अपेक्षा कप्टी और दुष्ट मित्र से डरना चाहिए. जंगली जानवर आपके शरीर को नुकसान पहुँचा सकता है लेकिन बुरा मित्र आपकी बुद्धी को नुकसान पहुँचाता है. 1. यदि किसी समस्या का समाधान मिल सकता है तो चिंता किस बात की जाए? यदि आपकी समस्या का समाधान नहीं भी मिल रहा है तो चिंता करने से आपको कोई लाब नहीं मिलेगा. चू, विना स्वास्थे के जीवन बिलकुल बेकार है, वह केवल एक पीडा की स्थिती और मौत के समान जीवन है अगर आप सच में खुद से प्यार करते हैं तो आप कभी भी किसी को दुख नहीं पहुचा सकते फो, यदि आप अपना मार्ट नहीं बदलेंगे, तो निश्चित ही आप वही पहुच चाएगे जहां से आप जा रहे हैं फाइव, बुध का कहना था कि मैं कभी नहीं देखता कि क्या किया जा चुका है, मैं हमेशा यह देखता हूँ कि अभी और क्या किया जाना बाकी है आप चाहे जितना भी शान्ती को तालाश ले, लेकिन असली शान्ती आपको अपने ही अंदर मिल सकती है 7. ख्रोध को शांती से जीतो, बुराई को अच्छाई से जीतो और जूट बोलने वालों को सच बोल कर जीतो 8. जैसे मुम्बती के बिना आग नहीं जलती उसी प्रकार मनुश्य भी अध्यात्निक जीवन के बिना नहीं जी सकता 9. यदि आप मोक्ष पाना चाहते है थे उसके लिए आपको स्वयम ही अपने मन को काबू कर प्रयास करने होंगे 10. जब आप ख्रोध करते है तो उससे आपका ही नुकसान होता है 11. हजारों लड़ाई लड़ने से अच्छा है 12. अगर लापरवा होते है तो नरम खाफ से भी हाथ छिल सकते है 14. हमारा शरीर सबसे जरूरी है इसलिए इसे हमेशा अपने शरीर को स्वस्त रखें और इसका पूरा ख्याल रखे 15. अगर आप सही दिशा में चल रहे हैं तो आपका काम है उस रास्ते में निरंतर करना 16. जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वह सीखने की कोशिश नहीं करते जबकि समझदार इंसान हमेशा निडर और साहसी होता है जो समय आने पर ही बोलते हैं 17. गर्द मिलना तो अनिवार्य है फिर आपके हाथ में है दुखी होना न होना 18. अगर बुराई को मार देनी है तो अच्छाई को बढ़ावा दीजिए और खुद के अंदर अच्छे विचार रखे 19. खुशी पाने का कोई भी रास्ता नहीं है बलकि खुद खुश रहना सबसे बड़ी खुशी होती है 20. अपनी मंजिल खुद ही ढूंड़े और उसका रास्ता भी खुद ही ते करे 21. हमेशा सोच समझ कर ही दूसरों पर भरोसा करे 22. ज्यानी व्यक्ति की कभी भी मृत्यों नहीं होती उनका ज्यान का प्रकाश हर चगह मौजूद होता है जबकि मुर्ख और अज्यानी व्यक्ति अपने विचारों से पहले ही मर चुका होता है 23. पूरी दुनिया में अंधेरा चाहे कितना भी चोड लगा ले 24. हमारा दिमाग ही सब कुछ है जैसा हम सोचते हैं वैसा हमारे साथ होता था 25. बुरे व्यक्ति को अच्छाई से भी जीता जा सकता है 26. जो आज हम कर रही हैं वही हमारे लिए सबसे ज्यादा एहम होता है 27. हर इंसान को सजा से डर लगता है 28. हमारी इच्छाई हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है इसलिए खुद पर काबू रखे ज्यादा पाने का प्रयास न करें 29. हमारी जीप एक हतियार के समान है जो इंसान को उसका खून निकाले बिना ही उसे घायल कर देती है 30. आप चाहे कितनी भी अच्छी बातों को पढ़लो या फिर सुनलो जब तक आप इन बातों का अमल नहीं करते तब तक इन बातों का कोई फायदा नहीं है 31. अतीप के बारे में मत सोचो और नहीं भविशे के बारे में सोचो वर्टमान में जियो 32. हर सुबह हर इंसान जनल लेता है आज हम पूरे दिन में क्या करेंगे या बहुत माइने रखता है 33. एक दिन एक जीवन को बदल सकता है उसी तरह एक जीवन पूरे विश्व को बदल सकता है 34. हम अपने भाग्य के मालिक खुद है हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले ही हमारी मृत्यू होती है इसलिए खुद का रास्ता खुद ही चुने 35. जो व्यक्ति जागा हुआ है उसके लिए रात बहुत लंबी है जो थका हुआ है उसके लिए तूरी बहुत लंबी है जो मूरव धर्म नहीं जानता उसके लिए जीवन ही लंबा है 36. व्याप्ति के लिए जुनून से बढ़कर कोई आग नहीं उसी तरह मूर्खता जैसा कोई जाल नहीं है और लालट जैसी कोई धार नहीं है 37. अगर आपके अंदर दया नहीं है तो आपका जीवन पूरी तरह नश्ट है 38. खुशिया कभी भी पैसों से नहीं खरीदी जा सकती बल्कि इस बात पर निर्भर करता है कि आप कैसा महसूस कर रही हो आपक व्यवहार हर किसी के साथ किस प्रकार का है 39. अग्यानता ही सबसे बड़ी काली रात होती है 40. बून बून से खड़ा भरता है इसलिए आपने घड़े को भरने के लिए मेहनत निमंतरन करती रहनी चाहिए परिशानियों से डरे नहीं, उनका सामना करें गौतम बुद्ध को शामवी नगर में रह रहे थे वहां की रानी कौतम बुद्ध का अलग-अलग तरीकों से अपमान करती थी रानी ने अपने कुछ लोग बुद्ध को अपमानत करने के लिए और परिशान करने के लिए उनके पीछे लगा दिये थे रानी के आदेश पर वे सभी लोग बुद्ध का विरोध कर रहे थी, लेकिन बुद्ध ने किसी से कुछ नहीं कहा उस समय बुद्ध के साथ उनका एक शिश्य भी था, उसका नाम था आनंद आनंद ने बुद्ध से कहा, मैं लगातार देख रहा हूँ कि ये लोग जान बूझ कर हमारा अपमान कर रहे हैं जहां हमारा अपमान होता है, ऐसी चगए हमें नहीं रुपना चाहिए बुद्ध ने आनंद से पूछा, हम कहा जाएंगे आनंद ने कहा, किसी और चगए चले जाएंगे जहां ऐसे लोग ना हो बुद्ध गोले, अगर वहां भी ऐसी ही परिशानियों बनी, तो फिर कहा जाएंगे और हम कब तक भागते रहेंगे? अपमान भी एक समस्या है हम अहिंसा, धैरे के साथ विनम्रता और शालिंता से ऐसे लोगों का सामना करेंगे बुद्ध की सीख परिशानिया हर जगर हैं, हम परिशानियों से बच नहीं सकते इसलिए समस्या चाहिए कैसी भी हो, हमें उसका सामना करना चाहिए किसी व्यक्ति के लिए पहले से ही कोई राय ना बनाए। कौतम बुद्ध गा एक खास शिश धमाराम आश्रम में अपना काम करता और काम पूरा होने के बाद वह इकांत में चला जाता था। वह किसी से ज्यादा बात चीप भी नहीं करता था। जब धमाराम इकांत में ज्या जिनों में आप ये संसार छोड़े देंगे तो मैंने ये विचार किया है कि जब आप चले जाएंगे तो हमारे पास सीखने के लिए क्या रहेगा। इसलिए मैंने ये तय किया कि मैं एकांत और मौन को समझ लूँ, ठीक से सीख लूँ। ये दो काम आपके जीते जी मैं करन चाता हूँ। बुध ने अन्य शिश्यों से कहा, तुम सभी ने देखा कुछ और समझा कुछ। कुमारी आदत है कि तुम दूसरों की बुराई करते हो, इसलिए तुम सभी ने धमाराम की अच्छी बात को भी गलत रूप में लिया। बुध की सीख हमें किसी व्यक्ति को ठीक से जाने बिना उसके बारे में कोई राय नहीं बनानी चाहिए। अगर कोई अच्छी बात सीखना चाते हैं तो घमन छोड़ दे। एक दिन बुध की शिश्य आनन्द ने पूछा, आप प्रवचन देते समय उचे स्थान पर बैठते हैं और सुनने वाले नीचे बैठ अधा, मैं ज़ढने के नीचे खड़ा हो गया और पानी पी लिया। गुध बोले, अगर जढने से पानी पीना है तो नीचे ही खड़े होना पड़ेगा। जो सतसंग, कथा या प्रवचन होता है, उसमें कहने वाला उपर बैठता है। उस कथा का संदेश ग्रहन करना है त तो सुनने वाले को नीचे ही बैठना होगा. नीचे बैठने से हमारे स्वभाव में विनम्रता आती है, हमें अच्छी बातों को जीवन में उतारने की प्रेवना मिलती है. ऐसा करने से हमारा घमन दूर होता है. बुद्ध की सीख अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले अहंकार छोड़ देना चाहिए इसके बाद विनम्रता के साथ ही अच्छी बातों को जीवन में उतारा जा सकता है गौतम बुद्ध की कहानी, दान की महिमा, भगवान बुद्ध का जब पागली पुत्र में शुभागमन हुआ तो हर व्यक्ति अपने अपने सामपत्तिक स्थिती के अनुसार उन्हें उभार देने की योजना बनाने लगा राजा बिंविसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रत्न उन्हें पेश किये वुद्ध देव ने सबको एक हाग से सहर्ष स्थिकार किया इसके बाद मंत्रियों, सेठों, साहोकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अर्पित किये और बुद्धदेव ने उन सबको एक हाथ से स्विकार कर लिया। इतने में एक बुढिया लाठी टेकते वहां आई। बुद्धदेव को प्रणाम कर वह बोली, भगवन, जिस समय आपके आने का समाचार मुझे मिला, उस समय में यह अनार खा रही थी। मेरे पास कोई दूस भगवन, शमा करें। एक प्रश्न पोचना चाहता हूँ। हम सबने आपको कीमती और बड़े-बड़े उपहार दिये जिन्हें आपने एक हाथ से ग्रहन किया लेकिन इस बुढिया द्वारा दिये गए छोटे इगं चूठे फल को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया। ऐसा क्यों? यह सुन बुद्धदेव मुस्कराय और बोले, राजन, आप सबने अवर्श्य बहुमोले उपहार दिये हैं किन्तु यह सब आपकी संपत्ती का दस्वा हिस्सा भी नहीं है। आपने यह दान दीनों और गरीबों की भलाई के लिए नहीं किया है इसलिए आपक है कि इसका दान मेने खुले हृदय से, दोनों हाथों से सिकार किया है। गौतम बुद्ध की कहानी, जीवन में सब्र का महत्व, बहुत पुरानी बात है। जब महात्मा गौतम बुद्ध पूरे भारत वर्ष में घूम घूम कर बौध धर्म की शिक्षाओं का प्रसार कर धर्म प्रचार के सिलसिले में वे अपने कुछ अनुयाईयों के साथ एक गाव में घूम रहे थे। काफी देर तक भ्रमन करते रहने से उन्हें प्यास लगने लगी थी। प्यास परती देख, उन्होंने एक शिश्य को पास के गाव से पानी लाने के लिए कहा। शिश्य और नदी के पानी का ये हाल देख लगा कि गुरुजी के लिए ये गंदा पानी ले जाना उचित नहीं होगा। इस तरहे वह बिना पानी की ही वापस आ गया। लेकिन इधर गुरुजी का तो प्यास से गला सुखा जा रहा था। इसलिए पुन्हे उन्होंने पानी लाने तो गंदा था फिर ये पानी कहां से लाए? परन्तु अनेकों बार जीवन में ऐसे भी ख्षनाते हैं जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से खिर जाता है, ऐसे अवस्था में जीवन समान या पानी भी गंदा लगने लगता है। तो उन्हें भला पुरा कहनी लगे और बद्वाएं देनी लगे। गौतम बुद्ध नगर के लोगों की उलाहने शांती से बिना कुछ बोले सुनते रही, लेकिन जब नगर की लोग बोलते बोलते ठक गए तो महात्मा बुद्ध बोले ख्षमा चाता हूँ। लेकिन अगर आप लोगों की बाते खत्म हो गई है तो मैं यहां आ जाओं। भगवान बुद्ध की यह बात सुन बहां के लोग बड़े आश्चरे अचकित हुए। वहीं खड़ा एक आदमी बोला, ओ, भाई हम तुम्हारा गुनगान नहीं कर रहे हैं। हम तो तुम्हें गालियां दे रहे हैं। ख्या तुमपर इसका कोई असर नहीं होता। भुद्ध बोले, आप सब मुझे चाहे जितनी गालियां दो मैं उन्हें सीकारूंगा ही नहीं। आपके गालियां देने से मुझ पर कोई असर नहीं पढ़ता जब तक कि मैं उन्हें स्विकार नहीं करता। बुधा आगे बोले और जब मैं इन गालियों को स्विकार ही नहीं करूंगा तो यह कहां रह जाएगी। निश्चित ही आपके पास। बुध की सीख बुध के जीवन का यह छोटा सा प्रसंग हमारे जीवन में एक नया परिवर्टन ला सकता ह क्योंकि बहुत से लोग अपने दुखों का कारण डूसरों को मानते हैं। जोकि अच्छी बात नहीं है। ऐसा कर हम स्वयन के लिए ही गड़ा खोद रहे होते हैं। यह सब हम पर निर्भर है कि हम लोगों की नेगिटिव बातों को कैसे लेते हैं। उन्हें स्वीकार कर र खुशी खुशी वहां से लोटते। उसी गाउं के सड़क के किनारे एक गरीब ग्रती बैठा रहता तथा महात्मा बुद्ध के उपदेश शिवर में आने जाने वाले लोगों को बड़े ध्यान से देखता। उसे बड़ा आश्चर्य होता कि लोग अंदर तो बड़े नमस्या को बता रहे थे। जब उसकी बारी आई तो उसने सबसे पहले महात्मा बुद्ध को प्रनाम किया और फिर कहा भगवान इस काम में लगभग सभी लोग खुश और सम्रिध है। फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ। इस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तुम गर प्रिक मांग कर अपना पेड भरता हूँ। भगवान बुद्ध कुछ तेर शांत रहे फिर बोले तुम बड़े अज्ञानी हो। और उके साथ बाटने के लिए ईश्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है। मुस्कुराहट दी है जिससे तुम लोगों में आशा का संच कर सकते हो। मुक्तिया है ताकि लोगों से दो मीठे शब बोल सकते हैं, उनकी प्रशंचा कर सकते हो। दो हाथ दिये हैं, लोगों की मदद कर सकते हो। इश्वर ने जिसको ये तीन चीज़े दी है, वह कभी गरीब और निर्धन हो ही नहीं सकता। निर्धन्ता का विचार आद्मी के मन में होता है, यह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो. कभी भी मन में निर्धन्ता का भाव उत्पन्ना होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी. भगवान बुद्ध का संदेश सुनकर उस आद्मी का चहरा चमक उठा, उसने इस उपदेश को अपने जीवन में उतारा जिससे वह फिर कभी दुखी नहीं हुआ. बुद्ध की सीक बुद्ध बताते हैं कि किवल धन, अच्छा घर होना ही अमीर होना नहीं कहलाता बलकि एक अच्छा इंसान होना, सबकी सहायता करना ही असल जीवन का मंतर है. निर्धन्ता का विचार आद्मी के मन में होता है, गह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो. कभी भी मन में निर्धन्ता का भाव उत्पन्न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी. एक व्रिध भिक्षू और एक युवा भिक्षू दोनों नदी किनारे से चले जा रहे थे. तभी उन्होंने देखा कि एक युवती नदी में डूब रही है और बचाओं बचाओं के लिए आवाज दे रही है. युवा भिक्षू तुरंथ नदी में कृदा और युवती को नदी से बाहर निकाल लाया. इस तरह से उसने उस युवती को बचा लिया. इतने में वृध भिक्षू गरम हो गये. अरे, तुमने उस महिला को छू लिया. अब मैं तुम्हें बुध से कहूंगा और तुम्हें दंड प्रायश्चित दिलवाऊंगा. दोनों बुध के सामने पहुँचे. वृध भिक्षू ने कहा भंते. इसको दंड मिलना चाहिए. बुध ने पूछा क्यों? वृध भिक्षू ने कहा इस बात का कि इसने युवती को उठा कर नदी से बाहर रखा. इसने उसे चू लिया. इसका ब्रहमचर्य नहीं रहा. इसलिए इसे प्रायश्चित मिलना चा मैं? मैं किस बात का प्रायश्चित लूँ? विसमे से उसने पूछा. बुध ने कहा इसने तो उस महिला को उठा कर वहां ही रख दिया पर तुम तो उसे अपने मानस में उठा कर यहां तक ले आये तुम्हारे मन में अभी भी यह है. तुम इतनी देर से उसे ढो रहे हो. इ हमेशा मन को स्वस्त रखना, दूसरों के बारे में विकृत नहीं करना. दो, इंद्रियों पर विजय प्राप्त करना. तीन, अच्छी संगती में रहना. चार, प्रार्थना करना. महत्मा बुध को एक सभा में भाशन करना था. जब समय हो गया तो महत्मा बुध आये और ब सौ लोग थे पर फिर उन्होंने ऐसा ही किया बिना बोले चले गए. इस बार पचास कम हो गए. तीसरा दिन हुआ साथ के करीब लोग थे महत्मा बुध आये. इधर उधर देखा और बिना कुछ कहे वापिस चले गए. चौथा दिन हुआ तो कुछ लोग और कम हो गए तब भी नहीं बोले. जब पांचवा दिन हुआ तो देखा सिर्फ चौदा लोग थे. महत्मा बुध उस दिन बोले और चौदो हो लोग उनके साथ हो गए. किसी ने महत्मा बुध को पूछा आपने चार दिन कुछ नहीं बोला. इसका क्या कारण था? तब बुध ने कहा मुझ कुझे भीड नहीं काम करने वाले चाहिए थे. यहां वो ही टिक सकेगा जिसमें धैर्य हो. जिसमें धैर्य था वो रह गए. केवल भीड ज्यादा होने से कोई धर्म नहीं फैलता है. समझने वाले चाहिए. तमाशा देखने वाले रोज इधर-ुधर ताक जाक करते है. राजग्रह पत पर जा रहे गौतम बुद्ध ने देखा एक ग्रहस्त भीगे वस्त्र पहने सभी दिशाओं को नमस्कार कर रहा था। ग्रहस्त ने कहा भंते आप ही कृपा करके बतलाएं की दिशाओं की पूजा क्यों करनी चाहिए? तथागत बोले पूजा करने की दिशाएं भिन्न हैं। और तो ठीक, भंते, परंतु सेवकों की पूजा कैसे? वे तो स्वया मेरी पूजा करते हैं। बुद्ध ने समझाया पूजा का अर्थ हात जोडना, सर जुकाना नहीं। सेवकों की सेवा के बदले उनके प्रतीस नहवात सल्य ही उनकी पूजा है। ग्रिहस्त ने कहा, आज आपने मुझे सही दिशा का ज्यान कराया। चिंता, घ्रिना और ईश्या को दूर करते हैं गौतम बुद्ध के अनमोल विचार। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार, गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भास सिखाया। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और आगे बढ़ने की प्रेणा देते हैं। गौतम बुद्धा के अनमोल विचार, महात्मा गौतम बुद्ध बहुत धर्म के संस्तापक थे। उनका असली नाम सिधार्थ था। गौतम बुद्ध का जन्म नेपास धितलोंबिनी में 563 विन इसा पूर्व में एक राच परिवार में हुआ था। एक राच परिवार जन्म लेने के बाद भी उन्होंने अपना पूरा जीवन समाज कल्यान और ध्यान में लगा दिया। गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भाव सिखाया। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और आगे बढ़ने की प्रेड़ना देते हैं। यदि आप अपने जीवन में ज्यान का प्रकाश चाहते हैं और जीवन को बहतर तरीके से जीना चाहते हैं तो रुजाना सुभे महात्मा बुद्ध के अनमोल विचार को एक बार जरूर पढ़ें। ये रहे महात्मा बुद्ध के अनमोल विचार 1. जीवन में हजारों लड़ा या जीतने से बहतर स्वयम पर विजय प्राप्ट करना है. यदि स्वयम पर विजय प्राप्ट कर लिया तो फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी. इसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता. 2. बुद्ध कहते हैं कि इंसान जैसा सोचता है, उसकी सोच जैसी होती है वह वैसा ही बना जाता है. कोई मनुष्य बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे कष्ठ ही मिलता है. वहीं यदि कोई व्यक्ति शुद्ध विचारों के साथ बोलता या काम करता है, तो उस इसे दुनिया की हर बड़ी चीजों को जीता जा सकता है. 4. भविश्य के बारे में सपने देखकर अभी से मत उलजो. भोतकाल के समय को याद करके पच्चताने से अच्छा है अपने वर्तमान में खुश रहो. खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका यही है. 5. जिस तरह से एक जलता हुआ दिया हजारों लोगों को रौशनी देता है. ठीक वैसे ही खुशियां बाटने से आपसने प्यार बढ़ता है. खुशियां बांटने से हमेशा बढ़ती हैं. खभी कम नहीं होती हैं. 6. बुद्ध के अनुसार जंगली जानवर की अपेक्षा कप्टी और दुष्ट मित्र से डरना चाहिए. जंगली जानवर आपके शरीर को नुकसान पहुँचा सकता है, लेकिन बुरा मित्र आपकी बुद्धी को नुकसान पहुँचाता है. 1. यदि किसी समस्या का समाधान मिल सकता है तो चिंता किस बात की जाए? यदि आपकी समस्या का समाधान नहीं भी मिल रहा है तो चिंता करने से आपको कोई लाब नहीं मिलेगा. चू, विना स्वास्थे के जीवन बिलकुल बेकार है, वह केवल एक पीडा की स्थिती और मौत के समान जीवन है अगर आप सच में खुद से प्यार करते हैं तो आप कभी भी किसी को दुख नहीं पहुचा सकते फो, यदि आप अपना मार्ट नहीं बदलेंगे, तो निश्चित ही आप वही पहुच चाएगे जहां से आप जा रहे हैं फाइव, बुध का कहना था कि मैं कभी नहीं देखता कि क्या किया जा चुका है मैं हमेशा यह देखता हूँ कि अभी और क्या किया जाना बाकी है आप चाहे जितना भी शान्ती को तालाश ले लेकिन असली शान्ती आपको अपने ही अंदर मिल सकती है 7. ख्रोध को शांती से जीतो, बुराई को अच्छाई से जीतो और जूट बोलने वालों को सच बोल कर जीतो 8. जैसे मुम्बती के बिना आग नहीं जलती उसी प्रकार मनुश्य भी अध्यात्मिक जीवन के बिना नहीं जी सकता 9. यदि आप मुक्ष पाना चाहते है थे उसके लिए आपको स्वयम ही अपने मन को काबू कर प्रयास करने होंगे 10. जब आप ख्रोध करते है तो उससे आपका ही नुकसान होता है 11. हजारों लड़ाई लड़ने से अच्छा है 12. अगर लापरवा होते है तो नरम खाव से भी हाथ छिल सकते है 12. इसी प्रकार धर्ण के प्रती की गई लापरवाही हमें नर्ट के दरवाजे पर ला सकती है 14. हमारा शरीर सबसे जरूरी है इसलिए इसे हमेशा अपने शरीर को स्वस्त रखे और इसका पूरा ख्याल रखे 15. अगर आप सही दिशा में चल रहे हैं तो आपका काम है उस रास्ते में निरंतर करना 16. जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वह सीखने की कोशिश नहीं करते जबकि समझदार इंसान हमेशा निडर और सहसी होता है जो समय आने पर ही बोलते हैं 17. गर्द मिलना तो अनिवार्य है फिर आपके हाथ में है दुखी होना न होना 18. अगर बुराई को मात देनी है तो अच्छाई को बढ़ावा दीजिए और खुद के अंदर अच्छे विचार रखे 19. खुशी पाने का कोई भी रास्ता नहीं है बलकि खुद खुश रहना सबसे बड़ी खुशी होती है 20. अपनी मंजिल खुद ही ढूंड़े और उसका रास्ता भी खुद ही दे करे 21. हमेशा सोच समझ कर ही दूसरों पर भरोसा करे 22. ज्यानी व्यक्ति की कभी भी मृत्यों नहीं होती उनका ज्यान का प्रकाश हर चगह मौजूद होता है 23. पूरी दुनिया में अंधेरा चाहे कितना भी जोड लगा ले लेकिन एक मौमबत्ती की रोशनी को वह कभी नहीं मिटा सकता 24. हमारा दिमाग ही सब कुछ है जैसा हम सोचते हैं वैसा हमारे साथ होता था 25. बुरे व्यक्ति को अच्छाई से भी जीता जा सकता है 26. जो आज हम कर रही हैं वही हमारे लिए सबसे ज्यादा इहम होता है 27. हर इंसान को सजा से डर लगता है सभी लोग मौद से डरते हैं सभी को अपने सामान समझे किसी को छोटा न समझे किसी भी जीव जन्तु को ना मारे 28. हमारी इच्छाएं हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है इसलिए खुद पर काबू रखे ज्यादा पाने का प्रयास न करें 29. हमारी जीब एक हतियार के समान है जो इंसान को उसका खून निकाले बिना ही उसे खायल कर देती है 30. आप चाहे कितनी भी अच्छे बातों को पढ़लो या फिर सुनलो जब तक आप इन बातों का अमल नहीं करते तब तक इन बातों का कोई फाइदा नहीं है 31. अतीत के बारे में मत सोचो और नहीं भविश्य के बारे में सोचो वर्टमान में जियो 32. हर सुभे हर इनसान जनल लेता है आज हम पूरे दिन में क्या करेंगे या बहुत माइने रखता है 33. एक दिन एक जीवन को बदल सकता है उसी तरह एक जीवन पूरे विश्व को बदल सकता है 34. हम अपने भाग्य के मालिक खुद है हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले ही हमारी मृत्यू होती है इसलिए खुद का रास्ता खुद ही चुने 35. जो व्यक्ति जागा हुआ है उसके लिए रात बहुत लंबी है जो ठका हुआ है उसके लिए तूरी बहुत लंबी है जो मूरक धर्म नहीं जानता उसके लिए जीवन ही लंबा है 36. व्यापती के लिए जुनून से बढ़कर कोई आग नहीं, उसी तरह मुर्खता जैसा कोई जाल नहीं है और लालच जैसी कोई धार नहीं है 37. अगर आपके अंदर दया नहीं है तो आपका जीवन पूरी तरह नश्ट है 38. खुशिया कभी भी पैसों से नहीं खरीदी जा सकती बलकि इस बात पर निर्भर करता है कि आप कैसा महसूस कर रहे हो आपक व्यवहार हर किसी के साथ किस प्रकार का है 39. अग्यानता ही सबसे बड़ी काली रात होती है 40. बून-बून से खड़ा भरता है इसलिए आपने घड़े को भरने के लिए मेहनत निमंत्रन करती रहनी चाहिए परिशानियों से डरे नहीं, उनका सामना करें, गौतम बुद्ध को शामवी नगर में रह रहे थे परने के लिए उनके पीछे लगा दिये थे रानी के आदेश पर वे सभी लोग बुद्ध का विरोध कर रहे थे, लेकिन बुद्ध ने किसी से कुछ नहीं कहा उस समय बुद्ध के साथ उनका एक शिश्य भी था, उसका नाम था आनंद आनंद ने बुद्ध से कहा, मैं लगातार देख रहा हूँ कि ये लोग चान बूझकर हमारा अपमान कर रहे हैं जहां हमारा अपमान होता है, ऐसी जगय हमें नहीं रुपना चाहिए बुद्ध ने आनंद से पूछा, हम कहा जाएंगे आनंद ने कहा, किसी और जगय चले जाएंगे जहां ऐसे लोग ना हो बुद्ध बोले, अगर वहाँ भी ऐसी ही परिशानियों बनी, तो फिर कहा जाएंगे? और हम कब तक भागते रहेंगे? अपमान भी एक समस्या है हम अहिंसा, धैरे के साथ बिनम्रता और शालिंता से ऐसे लोगों का सामना करेंगे बुद्ध की सीख परिशानियां हर जगर हैं, हम परिशानियों से बच नहीं सकते इसलिए समस्या चाहि कैसी भी हो, हमें उसका सामना करना चाहिए किसी व्यक्ति के लिए पहले से ही कोई राय ना बनाए। कौतम बुद्ध गा एक खास शिश धमाराम आश्रम में अपना काम करता और काम पूरा होने के बाद वह इकांत में चला जाता था। वह किसी से ज्यादा बात चीट भी नहीं करता था। जब धमाराम इकांत में ज्या जिनों में आप ये संसार छोड़े देंगे तो मैंने ये विचार किया है कि जब आप चले जाएंगे तो हमारे पास सीखने के लिए क्या रहेगा। इसलिए मैंने ये तय किया कि मैं एकांत और मौन को समझ लूँ, ठीक से सीख लूँ। ये दो काम आपके जीते जी मैं करन चाहता हूँ। बुध ने अन्य शिश्यों से कहा, तुम सभी ने देखा कुछ और समझा कुछ। कुमारी आदत है कि तुम दूसरों की बुराई करते हो, इसलिए तुम सभी ने धमाराम की अच्छी बात को भी गलत रूप मिलिया। बुध की सीख हमें किसी व्यक्ति को ठ नीचे बैठते हैं। ऐसा क्यों? बुध ने आनंद से कहा, एक बात बताओ, क्या तुमने कभी किसी जर्ने से पानी पिया है। आनंद बोला, हाँ, मैंने जर्ने से पानी पिया है। बुध ने पूछा, तुमने पानी कैसे पिया। आनंद ने कहा, जर्ना उपर से बह रहा था, मैं ज़र्ने के नीचे खड़ा हो गया और पानी पी लिया। गुद्ध बोले, अगर ज़र्ने से पानी पीना है तो नीचे ही खड़े होना पड़ेगा। जो सत्संग, कथा या प्रवचन होता है, उसमें कहने वाला उपर बैठता है। उस कथा का संदेश ग्रहन करना है तो सुनने वाले को नीचे ही बैठना होगा। नीचे बैठने से हमारे स्वभाव में विनम्रता आती है, हमें अच्छी बातों को जीवन में उतारने की प्रेणा मिलती है। ऐसा करनी से हमारा घमन दूर होता है। बुद्ध की सीख अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते तो सबसे पहले अहंकार छोड़ देना चाहिए। इसके बाद विनम्रता के साथ ही अच्छी बातों को जीवन में उतारा जा सकता है। गौतम बुद्ध की कहानी, दान की महिमा, भगवान बुद्ध कर जब पागली पुत्र में शुभागमन हुआ, तो हर व्यक्ति अपने अपने सामपतिक स्थिती के अनुसार उन्हें उभार देने की योजना बनाने लगा। राजा बिम्विसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रत्न उन्हें पेश किये। वुद्ध देव ने सबको एक हाथ से सहर्ष स्विकार किया। इसके बाद मंत्रियों, सेठों, साहुकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अर्पित किये और वुद्ध देव ने उन सबको होने की कारण मैं सत्खाए फल को ही ले आई हूँ। यदि आप मेरी इस तुछ भेट स्विकार करीं, तो मैं अहो भाग्य समझूंगी। भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल ग्रहन किया। राजा बिम्विसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुद्ध को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया। ऐसा क्यों? यह सुन बुद्ध देव मुस्कराय और बोले, राजन, आप सबने अवर्ष्य बहु मूले उपहार दिये हैं किन्तु यह सब आपकी संपत्ति का दस्वा हिस्सा भी नहीं है। आपने यह दान दीनों और गरीबों की लालसा नहीं है। यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले हृदय से, दोनों हाथों से स्विकार किया है। गौतम बुद्ध की कहानी, जीवन में सब्र का महत्व, बहुत पुरानी बात है। जब महात्मा गौतम बुद्ध पूरे भारत वर्ष में घूम घूम कर बौध ध शिश्य को पास के गाउं से पानी लाने के लिए कहा। शिश्य जब गाउं में पहुचा तो उसने देखा कि वहाँ एक छोटी सी नदी बह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्त्र साप कर रहे थे और कई अपने गायों को नहला रहे थे। इस कारण नदी का पानी काफ सुखा जा रहा था। इसलिए पुनहें उन्होंने पानी लाने के लिए दूसरे शिश्य को भेजा। इस बार वह शिश्य उनके लिए मटके में पानी भर कर ले आया। यह देख महात्मा बुद्ध थोड़ा आश्चरे अचकित हुए। उन्होंने शिश्य से पूछा पानी में मिली मिटी को नदी के तल में बैठने का इंतजार किया। जब मिटी नीचे बैठ गई तो पानी साफ हो गया। मैं वही पानी लाया हूँ। महात्मा बुद्ध शिश्य का यह उत्तर सुनकर बहुत खुश हुए तथा अन्य शिश्यों को एक शिक्षा दी कि हमार जीवन भी नदी के जल जैसा ही है। जीवन में अच्छे करम करते रहने से यह अमेशा शुद बना रहता है परन्तु अनेकों बार जीवन में ऐसे भी ख्षनाते हैं जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से खिर जाता है। ऐसे अवस्था में जीवन समान यह पानी भी गंदा लगने लगता है। गौतम बुध की कहानी अपने दुखों का कारण आप ही है। एक समय की बात है भगवान बुध एक नगर में भ्रमन कर रहे थे। उस नगर के आम नागरिकों के मन में बुध के विरोधियों ने यह बात बैठा दी थी कि वही ठोंगी है और हमार धन को भरष्ट कर रहा है। इस वजए से बहा के लोग उन्हें अपना दुश्मन मानते थे। जब नगर के लोगों ने बुध को देखा तो उन्हें भला पुरा कहनी लगे और बद्वाएं देनी लगे। गौतम बुध नगर के लोगों की उलाहने शांती से बिना कुछ पोले सुनते रहे। लेकिन जब नगर के लोग बोलते बोलते थक गए तो महात्मा बुध वोलिक्षमा चाता हूँ। लेकिन अगर आप लोगों की बाते खत्म हो गई है तो मैं यहां आजाओ। भगवान बुध की यह बात सुन बहा के लोग बड़े आश्चरेच कित हु वही खड़ा एक आदमी बोला ओ भाई हम तुम्हारा कुनगान नहीं कर रहे हैं। हम तो तुम्हें गालियां दे रहे हैं। क्या तुम पर इसका कोई असर नहीं होता। बुध बोले आप सब मुझे चाहे जितनी गालियां दो मैं उन्हें सीकारूंगा ही नहीं। आपके गालियां देने से मुझे पर कोई असर नहीं पड़ता जब तक कि मैं उन्हें स्विकार नहीं करता। बुध आगे बोले और जब मैं इन गालियों को स्विकार ही नहीं करूंगा तो यह कहां रह जाएगी। निश्चित ही आपके पास। बुध की सीक बुध के जीवन का य यही गड़ा खोद रहे होते हैं। यह सब हम पर निर्भर है कि हम लोगों की नेगिटिव बातों को कैसे लेते हैं। उन्हें स्विकार कर रहे हैं या नकार रहे हैं। गौतम बुध की कहानी इस दुनिया में कोई करीब नहीं। एक समय की बात है भगवान गौतम बुध एक काउं में धर्म सभा को संबोधित कर रहे थे। लोग अपने विभिन परिशानियों को लेकर उनके पास जाते और उसका हल लेकर खुशी-खुशी वहां से लोटते। उसी गाउं के सड़क के किनारे एक गरीब रत्ती बैठा रहता तथा महात्मा बुध की उपदेश शिवर में आने जाने वाले लोगों को बड़े ध्यान से देखता। उसे बड़ा आश्चर्य होता कि लोग अंदर तो बड़े दुखी चहरे लेकर जाते हैं, इन जब बापस आते तो बड़े खुश और प्रसंद दिखाई देते हैं। उस करीब को लगा कि क्यों न वो भ पहले महात्मा बुद्ध को प्रनाम किया और फिर कहा, भगवान इस गाम में लगभक सधी लोग खुश और सम्रिध है। फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ। इस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, तुम गरीब और निर्धन इसलिए हो क्योंकि तुमने आज तक किसी को क कुछ दिया ही नहीं। इस पर वे गरीब व्यक्ति बड़ा आश्चर एचकित हुआ और बोला, भगवान मेरे पास भला दूसरों को देने के लिए क्या होगा। मेरा तु स्वयम का गुजारा ही बहुत मुश्किल से हो पाता है। लोगों से भीक मांग कर अपना पेड भरत हुँ। भगवान बुद्ध कुछ तेर शांत रहे, फिर बोले तुम बड़े अज्ञानी हो। औरों के साथ पाटने के लिए ईश्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है। मुस्कुराहट दी है जिससे तुम लोगों में आशा का संचार कर सकते हो। मुक्तिया है ताकि लोगों से दो मीठे शब बोल सकते हैं, उनकी प्रशंसा कर सकते हो। दो हाथ दिये हैं लोगों की मदद कर सकते हो। इश्वर ने जिसको ये तीन चीजे दी है वह कभी गरीब और निर्धन हो ही नहीं सकता। निर्धनता का विचार आदमी के मन में होता है, यह तो एक भ् भाव उत्पन्न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी। भगवान बुद्ध का संदेश सुनकर उस आदमी का चहरा चमक उठा उसने इस उपदेश को अपने जीवन में उतारा जिसे वह फिर कभी दुखी नहीं हुआ। बुद्ध की सीक बुद्ध बताते हैं कि किवल धन, अच्छा घर होना ही अमीर होना नहीं कहलाता बलकि एक अच्छा इंसान होना, सब की सहायता करना ही असल जीवन का मंतर है। निर्धन्ता का विचार आत्मी के मन में होता है, यह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो। खभी भी मन में निर्धन्ता का भाव उत्पन्न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी। अब मैं तुम्हें बुध से कहूंगा और तुम्हें दंड प्रायश्चित दिलवाऊंगा दोनों बुध के सामने पहुँचे। वृध भिक्षु ने कहा भंते। इसको दंड मिलना चाहिए। बुध ने पूछा क्यों। वृध भिक्षु ने कहा इस बात का कि इसने यूवती को उठा कर नदी से बाहर रखा। इसने उसे चूलिया इसका ब्रहमचर्य नहीं रहा। इसलिए इसे प्रायश्चित मिलना चाहिए। बुध ने कहा प्रायश्चित पहले तुम ले लो। मैं किस बात का प्रायश्चित लो। विसमय से उसने पूछा। बुद्ध ने कहा, इसने तो उस महिला को उठा कर वहां ही रख दिया पर तुम तो उसे अपने मानस में उठा कर यहां तक ले आए तुम्हारे मन में अभी भी यह है, तुम इतनी देर से उसे ढो रहे हो, इसने तो वहां रखा और भूल भी गया. सुनो, मैं तुम्हें परिणामों की निर्मलता के लिए यह चार उपाए बताता हूँ 1. हमेशा मन को स्वस्त रखना, दूसरों के बारे में विकृत नहीं करना 2. इंद्रियों पर विजय प्राप्त करना 3. अच्छी संगती में रहना 4. प्रार्थना करना 5. महात्मा बुद्ध को एक सभा में भाशन करना था 6. जब समय हो गया तो महात्मा बुद्ध आए और बिना कुछ बोले ही वहां से चल गए 7. तक्रीबन 150 के करीब शोता थे दूसरे दिन तक्रीबन 100 लोग थे पर फिर उन्होंने ऐसा ही किया बिना बोले चले गए इस बार 50 कम हो गए 3. दिन हुआ 60 के करीब लोग थे महात्मा बुद्धाए इधर उधर देखा और बिना कुछ कहे वापिस चले गए 4. दिन हुआ तो कुछ लोग और कम हो गए तब भी नहीं बोले जब पांचवा दिन हुआ तो देखा सिर्फ 14 लोग थे महात्मा बुद्ध उस दिन बोले और 14 हो लोग उनके साथ हो गए किसी ने महात्मा बुद्ध को पूछा आपने 4 दिन कुछ नहीं बोला इसका क्या कारण था? तब बुद्ध ने कहा मुझे भीड नहीं काम करने वाले चाहिए थे यहां वो ही टिक सकेगा जिसमें धैर्य हो जिसमें धैर्य था वो रह गए केवल भीड ज्यादा होने से कोई धर्म नहीं फैलता है समझने वाले चाहिए तमाशा देखने वाले रोज इधर उधर ताक जाक करते है समझने वाला धीरज रखता है कई लोगों को दुनिया का तमाशा अच्छा लगता है समझने वाला शायद एक हजार में एक ही हो ऐसा ही देखा जाता है राजग्रह पत पर जा रहे गौतम बुध ने देखा एक ग्रहस्त भीगे वस्त्र पहने सभी दिशाओं को नमस्कार कर रहा था बुध ने पूछा महाशय इन छे दिशाओं की पूजा का क्या अर्थ है यह पूजा क्यों करनी चाहिए ग्रहस्त बोला यह तो मैं नहीं जानता बुध ने कहा बिना जाने पूजा करने से क्या लाब होगा ग्रहस्त ने कहा भंते आप ही कृपा करके बतलाएं की दिशाओं की पूजा क्यों करनी जाहिए तथागत बोले पूजा करने की दिशाए भिन्न है माता-पिता और ग्रहपती पूर्व दिशा है, आचार्य दक्षिन, स्त्री पुत्र और मित्र आदी उत्तर दिशा है सेवक नीची तथा श्रवन ब्राहमन उन्ची दिशा है इनकी पूजा से लाब होता है ग्रहस्त बोला और तो ठीक, भनते परन्तु सेवकों की पूजा कैसे? वे तो स्वय मेरी पूजा करते है बुद्ध ने समझाया, पूजा का अर्थ हात जोड़ना, सर जुकाना नहीं सेवकों की सेवा के बदले उनके प्रतीस नहवात सल्य ही उनकी पूजा है ग्रहस्त ने कहा, आज आपने मुझे सही दिशा का ज्यान कराया चिन्ता, भृणा और ईश्या को दूर करते हैं गौतम बुद्ध के अन्मोल विचार गौतम बुद्धा के अन्मोल विचार, गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भास सिखाया गौतम बुद्ध के अन्मोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और आगे बढ़ने की प्रेणा देते हैं गौतम बुद्धा के अनमोल विचार, महात्मा गौतम बुद्ध बौध धर्म के संस्तापक थे। उनका असली नाम सिधार्प था। गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल स्थितलुमिनी में 563 विन इसा पूर्व में एक राच परिवार में हुआ था। एक राच परिवार जन्म लेनी के बाद भी उन्होंने अपना पूरा जीवन समाज कल्यान और ध्यान में लगा दिया। गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भाव सिखाया। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और आगे बढ़ने की प्रेणा देते हैं। यदि आप अपने जीवन में ग्यान का प्रकाश चाहते हैं और जीवन को बहतर तरीके से जीना चाहते हैं तो रुजाना सुभए महातमा बुद्ध के अनमोल विचार को एक बार जरूर पढ़ें। ये रहे महातमा बुद्ध के अनमोल विचार prest जीवन में हजारों लड़ा या जीतने से बहतर स्वयम पर विजय प्राप्त करना है। यदि स्वयम पर विजय प्राप्त कर लिया तो फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी। इसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता। 2. बुद्ध कहते हैं कि इंसान जैसा सोचता है, उसकी सोच जैसी होती है वह वैसा ही बना जाता है। कोई मनुष्य बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे कष्ठ ही मिलता है। वहीं यदि कोई व्यक्ति शुद्ध विचारों के साथ बोलता या काम करता है, तो प्रेम से दुनिया की हर बड़ी चीजों को जीता जा सकता है. 4. भविश्य के बारे में सपने देखकर अभी से मत उलजो. भोतकाल के समय को याद करके पच्चताने से अच्छा है, अपने वर्तमान में खुश रहो. खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका यही है. 5. जिस तरह से एक जलता हुआ दिया हजारों लोगों को रौश्नी देता है, ठीक वैसे ही खुशियां बाटने से आपसने प्यार बढ़ता है. खुशियां बांटने से हमेशा बढ़ती हैं. खभी कम नहीं होती हैं. 6. बुद्ध की अनुसार जंगली जानवर की अपेक्षा कप्ठी और दुष्ट मित्र से डरना चाहिए. जंगली जानवर आपके शरीर को नुकसान पहुँचा सकता है, लेकिन बुरा मित्र आपकी बुद्धी को नुकसान पहुँचाता है. 1. यदि किसी समस्या का समाधान मिल सकता है तो चिंता किस बात की जाए? यदि आपकी समस्या का समाधान नहीं भी मिल रहा है तो चिंता करने से आपको कोई लाब नहीं मिलेगा. 2. विना स्वास्थे के जीवन बिलकुल बेकार है. वह केवल एक पीडा की स्थिती और मौत के समान जीवन है 3. अगर आप सच में खुद से प्यार करते हैं तो आप कभी भी किसी को दुख नहीं पहुचा सकते 4. यदि आप अपना मार्ट नहीं बदलेंगे तो निश्चित ही आप वही पहुच चाएगे जहां से आप जा रहे हैं 5. बुद्ध का कहना था कि मैं कभी नहीं देखता कि क्या किया जा चुका है मैं हमेशा यह देखता हूँ कि अभी और क्या किया जाना बाकी है 6. आप चाहे जितना भी शान्ती को तालाश ले लेकिन असली शान्ती आपको अपने ही अंदर मिल सकती हैं 7. क्रोध को शान्ती से जीतो, बुराई को अच्छाई से जीतो और जूट बोलने वालों को सच बोल कर जीतो 8. जैसे मोमबती के बिना आग नहीं जलती उसी प्रकार मनुष्य भी अध्यात्निक जीवन के बिना नहीं जी सकता 9. यदि आप मोक्ष पाना चाहते हैं थे उसके लिए आपको स्वयम ही अपने मन को काबू कर प्रयास करने होंगे 10. जब आप ख्रोध करते हैं तो उससे आपका ही नुकसान होता है ख्रोध करना जलते हुए कोईले को अपने हथेली पर रखने की तरह है जिसे आप दूसरे की और फेकना चाहते हैं लेकिन स्वयम को ही नुकसान पहुचाते है 11. हजारों लड़ाई लड़ने से अच्छा है खुद पर विजय हासल करना फिर जीत खुद की होती है जिसे कभी कोई छीन नहीं सकता 12. जो करना है आज ही करे क्या पता कल सिंदगी रहे ना रहे 13. अगर लापरवा होते हैं तो नरम खाव से भी हाथ छिल सकते हैं इसी प्रकार धर्म के प्रती की गई लापरवा ही हमें नर्ग के दरवाजे पर ला सकती है 14. हमारा शरीर सबसे जरूरी है इसलिए इसे हमेशा अपने शरीर को स्वस्त रखे और इसका पूरा ख्याल रखे 15. अगर आप सही दिशा में चल रहे हैं तो आपका काम है उस रास्ते में निरंतर करना 16. जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वह सीखने की कोशिश नहीं करते जबकि समझदार इंसान हमेशा निडर और साहसी होता है जो समय आने पर ही बोलते हैं 17. गर्द मिलना तो अनिवार्य है फिर आपके हाथ में है दुखी होना न होना 18. अगर बुराई को मार देनी है तो अच्छाई को बढ़ावा दीजिए और खुद के अंदर अच्छे विचार रखे 19. खुशी पाने का कोई भी रास्ता नहीं है बलकि खुद खुश रहना सबसे बड़ी खुशी होती है 20. अपनी मंजिल खुद ही ढूंड़े और उसका रास्ता भी खुद ही ते करे 21. हमेशा सोच समझ कर ही दूसरों पर भरोसा करे 22. ज्यानी व्यक्ती की कभी भी मृत्यों नहीं होती उनका ज्यान का प्रकाश हर चगें मौजूद होता है 23. पूरी दुनिया में अंधेरा चाहे कितना भी जोड लगा ले लेकिन एक मौमबत्ती की रोशनी को वह कभी नहीं मिटा सकता 24. हमारा दिमाग ही सब कुछ है जैसा हम सोचते है वैसा हमारे साथ होता था 25. बुरे व्यक्ती को अच्छाई से भी जीता जा सकता है 26. जो आज हम कर रही है वही हमारे लिए सबसे ज्यादा इहम होता है 27. हर इंसान को सजा से डर लगता है सभी लोग मौद से डरते हैं सभी को अपने सामान समझे किसी को छोटा न समझे किसी भी जीव चंतु को ना मारे 28. हमारी इच्छाएं हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है इसलिए खुद पर काबू रखे ज्यादा पाने का प्रयास न करें 29. हमारी जीव एक हतियार के समान है जो इंसान को उसका खून निकाले बिना ही उसे खायल कर देती है 30. आप चाहे कितनी भी अच्छी बातों को पढ़लो या फिर सुनलो जब तक आप इन बातों का अमल नहीं करते तब तक इन बातों का कोई फायदा नहीं है 31. अतीद के बारे में मत सोचो और नहीं भविश्य के बारे में सोचो वर्थमान में जियो 32. हर सुबह हर इंसान जन्न लेता है आज हम पूरे दिन में क्या करेंगे यह बहुत माइने रखता है 33. एक दिन एक जीवन को बदल सकता है उसी तरह एक जीवन पूरे विश्व को बदल सकता है 34. हम अपने भागय के मालिक खुद है हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले ही हमारी मृत्यू होती है इसलिए खुद का रास्ता खुद ही चुने 35. जो व्यक्ति जागा हुआ है उसके लिए रात बहुत लंबी है जो ठका हुआ है उसके लिए तूरी बहुत लंबी है जो मूरव धर्म नहीं जानता उसके लिए जीवन ही लंबा है 36. व्याप्ति के लिए जुनून से बढ़कर कोई आग नहीं उसी तरह मुर्खता जैसा कोई जाल नहीं है और लालट जैसी कोई धार नहीं है 37. अगर आपके अंदर दया नहीं है तो आपका जीवन पूरी तरह नश्ट है 38. खुशिया कभी भी पैसों से नहीं खरीदी जा सकती बलकि इस बात पर निर्भर करता है कि आपक व्यवहार हर किसी के साथ किस प्रकार का है आप दूसरों के साथ किस प्रकार व्यवहार करते हैं 39. अग्यानता ही सबसे बड़ी काली रात होती है 40. बून बून से खड़ा भरता है इसलिए आपने घड़े को भरने के लिए मेहनत निमंतरन करती रहनी चाहिए परिशानियों से डरे नहीं उनका सामना करें गौतम बुद्ध को शामवी नगर में रह रहे थे वहां की रानी गौतम बुद्ध का अलग अलग करीकों से अपमान करती थी रानी ने अपने कुछ लोग बुद्ध को अपमानत करने के लिए और परिशान करने के लिए उनके पीछे लगा दिये थे रानी के आदेश पर वे सभी लोग बुद्ध का विरोध कर रहे थी, लेकिन बुद्ध ने किसी से कुछ नहीं कहा उस समय बुद्ध के साथ उनका एक शिश्य भी था, उसका नाम था आनंद आनंद ने बुद्ध से कहा, मैं लगातार देख रहा हूँ कि ये लोग चान बूझकर हमारा अपमान कर रहे हैं जहां हमारा अपमान होता है, ऐसी जगे हमें नहीं रुपना चाहिए बुद्ध ने आनंद से पूछा, हम कहा जाएंगे आनंद ने कहा, किसी और जगे चले जाएंगे जहां ऐसे लोग ना हो बुद्ध बोले, अगर वहाँ भी ऐसी ही परिशानियों बनी, तो फिर कहा जाएंगे? और हम कब तक भागते रहेंगे? अपमान भी एक समस्या है हम अहिंसा, धैरे के साथ बिनम्रता और शालिंता से ऐसे लोगों का सामना करेंगे बुद्ध की सीख परिशानियां हर जगर हैं, हम परिशानियों से बच नहीं सकते इसलिए समस्या चाहे कैसी भी हो, हमें उसका सामना करना चाहिए किसी व्यक्ति के लिए पहले से ही कोई राइना बनाए कौतम बुद्ध गा एक खास शिश धमाराम आश्रम ने अपना काम करता और काम पूरा होने के बाद वह इकांत में चला जाता था वह किसी से ज्यादा बात चीट भी नहीं करता था जब धमाराम एकांत में ज्यादा रहने लगा तो अन्य शिश्यों को लगा कि इसे खमंड हो गया है शिश्यों ने बुद्ध से धमाराम की शिकायते करनी शुरू कर दी एक दिन बुद्ध ने धमाराम से सभी शिश्यों के सामने पूछा तुम ऐसा क्यों करते हो धमाराम बोला, आपने कहा है कि कुछ तिनों में आप ये संसार छोड़े देंगे, तुम मैंने ये विचार किया है, कि जब आप चले जाएंगे तो हमारे पास सीखने के लिए क्या रहेगा? इसलिए मैंने ये तय किया कि मैं एकान पर मौन को समझ लूँ, ठीक से सीख लूँ. ये दो काम आपके जीते जी मैं करना चाहता हूँ. बुध ने अन्य शिश्यों से कहा, तुम सभी ने देखा कुछ और समझा कुछ. तुमारी आदत है कि तुम दूसरों की बुराई करते हो इसलिए तुम सभी ने धमाराम की अच्छी बात को भी गलत रूप में लिया. बुध की सीख हमें किसी व्यक्ति को ठीक से जाने बिना उसके बारे में कोई राय नहीं बनानी चाहिए. अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते हैं तो घमन छोड़ दी. एक दिन बुध की श जढने से पाणी पिया है. बुधने पूछा, तुमने पानी कैसे पिया? आनंध ने कहा, जढना उपर से बह रहा था, मैं जढने के नीचे खड़ा हो गया और पानी पी लिया. बुध बोले, अगर जढने से पानी पीना है तो नीचे फी खड़े होना पड़ेगा. जो सत् अच्छी बातों को जीवन में उतारने की प्रेडना मिलती है। ऐसा करने से हमारा घमन दूर होता है। बुध की सीख अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले अहंकार छोड़ देना चाहिए। इसके बाद विनम्रता के साथ ही अच्छी बातों को जीवन म बनाने लगा। राजा बिम्विसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रत्न उन्हें पेश किये। गुध्धदेव ने सब को एक हाथ से सहर्ष स्विकार किया। इसके बाद मंत्रियों, सेठों, सहोकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अर्पित किये और गुध्धदेव ने उन सब को एक हाथ से स्विकार कर लिया। इतने में एक बुढिया लाठी टेकते वहां आई। वुध्धदेव को प्रणाम कर वह बोली, भगवन, जिस समय आपके आने का समाचार मुझे मिला, उस समय में यह अनार खा रही थी। मेरे पास कोई दूसरी चीज ना होने क कारण में सत्खाय फल को ही ले आई हूँ। यदि आप मेरी इस तुछ भेट स्विकार करें, तो मैं अहो भाग्य समझूंगी। भगवान बुध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल ग्रहन किया। राजा बिम्विसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुध्धदेव से कहा भगवन, शमा करें। एक प्रश्न पोचना चाहता हूँ। हम सबने आपको कीमती और बड़े-बड़े उफार दिये जिन्हें आपने एक हाथ से ग्रहन किया लेकिन इस बुढ़िया द्वारा दिये गए छोटे इगं चोटे फल को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया। इसलिए आपका यह दान सात्विक दान की श्रेनी में नहीं आ सकता। इसके विप्रीत इन्होंने अपने मुह का पौर ही मुझे दे डाला है। भले ही यह बुढ़िया निर्धन है लेकिन इसे संपत्ति की कोई लालसा नहीं है। यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले गौतम बुध की कहानी जीवन में सब्रका महत्व बहुत पुरानी बात है। जब महात्मा गौतम बुध पूरे भारत वर्ष में घूम घूम कर बौध धर्म की शिक्षाओं का प्रसार कर रहे थे। धर्म प्रचार के सिलसिले में वे अपने कुछ अनुयाईयों के साथ ए वहां एक छोटी सी नदी बह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्त्र साफ कर रहे थे और कई अपने गायों को नहला रहे थे। इस कारण नदी का पानी काफी गंदा हो गया था। शिशे को नदी के पानी का ये हाल देख लगा कि गुरुजी के लिए ये गंदा पानी जाना उचित नहीं होगा। इस तरह वह बिना पानी की ही वापस आ गया। लेकिन इधर गुरुजी का तो प्यास से गला सूखा जा रहा था। इसलिए पुनहें उन्होंने पानी लाने के लिए दूसरे शिशे को भेजा। इस बार वह शिशे उनके लिए मट्के में पानी भर कर ले आया। यह देख महात्मा बुद्ध थोड़ा आश्चरे अचकित हुए। उन्होंने शिशे से पूछा गाउं में बहने वाली नदी का पानी तो गंदा था फिर ये पानी कहां से लाए। शिशे बोला, हाँ गुरुजी, उस नदी का चल सच में बहुत गंदा थ परन्तु जब सभी अपना कारे खत्म करके चले गए तब मैंने कुछ देर वहां ठैर कर पानी में मिली मिटी को नदी के तल में बैठने का इंतजार किया। जब मिटी नीचे बैठ गई तो पानी साफ हो गया। मैं वही पानी लाया हूँ। महात्मा बुद्ध शिशे का य जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से खिर जाता है। ऐसे अवस्था में जीवन समान या पानी भी गंदा लगने लगता है। गौतम बुद्ध की कहानी अपने दुखों का कारण आप ही है। एक समय की बात है भगवान बुद्ध एक नदर में भ्रमन कर रहे थे। उ उन्हें भला पुरा कहनी लगे और बद्धुआएं देनी लगे। गौतम बुद्ध नगर के लोगों की उलाहने शांती से बिना कुछ बोले सुनते रहे। लेकिन जब नगर की लोग बोलते बोलते ठक गए तो महात्मा बुद्ध बोले क्षमा चाता हूँ। लेकिन अग में गालियां दे रहे हैं। क्या तुम पर इसका कोई असर नहीं होता। बुद्ध बोले आप सब मुझे चाहे जितनी गालियां दो मैं उन्हें सीकारूंगा ही नहीं। आपके गालियां देने से मुझ पर कोई असर नहीं पड़ता जब तक कि मैं उन्हें सीकार नहीं करता बुधा आगे बोले और जब मैं इन गालियों को स्विकार ही नहीं करूँगा तो यह कहां रह जाएगी? निश्चित ही आपके पास बुध की सीख बुध के जीवन का यह छोटा सा प्रसंग हमारे जीवन में एक नया परिवर्टन ला सकता है क्योंकि बहुत से लोग अपने दुखों का कारण डूसरों को मानते है जूकि अच्छी बात नहीं है ऐसा कर हम स्वयम के लिए ही गड़ा खोद रहे होते है यह सब हम पर निर्भर है कि हम लोगों की नेगिटिव बातों को कैसे लेते है उन्हें स्वीकार कर रहे है या नकार रहे है गौतम बुध की कहानी इस दुनिया में कोई करीब नहीं एक समय की बात है भगवान गौतम बुध एक काउं में धर्म सभा को संबोधित कर रहे थे लोग अपने विभिन परिशानियों को लेकर उनके पास जाते और उसका हल लेकर खुशी-खुशी वहां से लोटते उसी गाउं के सड़क के किनारे एक गरीब रती बैठा रहता तथा महात्मा बुध की उपदेश शिवर में आने जाने वाले लोगों को बड़े ध्यान से देखता उसे बड़ा आश्चर्य होता कि लोग अंदर तो बड़े दुखी चेहरे लेकर जाते हैं इन जब बापस आते तो बड़े खुश और प्रसंद दिखाई देते हैं उस गरीब को लगा कि क्यों न वो भी अपनी समस्या को बुध के समक्ष रखे मन में यह विचार लिए बहभी महात्मा बुध के पास पहुचा लोग लाइन से खड़े होकर अपनी समस्या को बता रहे थे जब उसकी बारी आई तो उसने सबसे पहले महात्मा बुध को प्रनाम किया और फिर कहा भगवान इस गाउं में लगभग सभी लोग खुश और सम्रिध है फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ इस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तुम गरीब और निर्धन इसलिए हो क्योंकि तुमने आज तक किसी को कुछ दिया ही नहीं इस पर वह गरीब रती बड़ा आश्चर रेच्कित हुआ और बोला भगवान मेरे पास भला दूसरों को देने के लिए क्या होगा मेरा तो स्वयम का गुजारा ही बहुत मुश्किल से हो पाता है लोगों से भीक मांग कर अपना पेड भरता हूँ भगवान बुद्ध कुछ तेर शांत रहे फिर बोले तुम बड़े अज्ञानी हो और उकी साथ बाटने के लिए ईश्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है मुस्कुराहट दी है जिससे तुम लोगों में आशा का संचार कर सकते हो मुक्तिया है ताकि लोगों से दो मीठे शब बोल सकते हैं उनकी प्रशंसा कर सकते हो दो हाथ दिये है लोगों की मदद कर सकते हो इश्वर ने जिसको ये तीन चीजे दी है वे कभी गरीब और निर्धन हो ही नहीं सकता निर्धनता का विचार आदमी के मन में होता है यह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो कभी भी मन में निर्धनता का भाव उत्पन न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी भगवान बुद का संदेश सुनकर उस आदमी का चहरा चमक उठा उसने इस उपदेश को अपने जीवन में उतारा जिससे वह फिर कभी दुखी नहीं हुआ बुद की सीक बुद बताते हैं कि केवल धन अच्छा घर होना ही अमीर होना नहीं कहलाता बलकि एक अच्छा इंसान होना सब की सहायता करना ही असल जीवन का मंतर है निर्धन्ता का विचार आत्मी के मन में होता है यह तो एक भ्रम है इसे निकाल दो खभी भी मन में निर्धन्ता का भाव उत्पन्न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी एक व्रिध भिक्षू और एक युवा भिक्षू दोनों नदी किनारे से चले जा रहे थे तभी उन्होंने देखा कि एक युवती नदी में डूब रही है और बचाओं बचाओं के लिए आवाज दे रही है युवा भिक्षु तुरंत नदी में कृदा और युवती को नदी से बाहर निकाल लाया इस तरह से उसने उस युवती को बचा लिया इतने में वृध भिक्षु गरम हो गए अरे तुमने उस महिला को छू लिया अब मैं तुम्हें बुद्ध से कहूंगा और तुम्हें दंड प्रायश्चित दिलवाऊंगा दोनों बुद्ध के सामने पहुँचे। वृद्ध भिक्षु ने कहा, भंते। इसको दंड मिलना चाहिए। बुद्ध ने पूछा, क्यों। वृद्ध भिक्षु ने कहा, इस बात का कि इसने यूवती को उठा कर नदी से बाहर रखा, इसने उसे छू लिया, इसका ब्रहमचर्य नहीं रहा। इसलिए इसे प्रायश्चित मिलना चाहिए। बुद्ध ने कहा, प्रायश्चित पहले तुम ले लो। मैं, मैं किस बात का प्रायश्चित लूँ, विस्मै से उसने पूछा। बुद्ध ने कहा, इसने तो उस महिला को उठा कर वहां ही रख दिया पर तुम तो उसे अपने मानस में उठा कर यहां तक ले आये तुम्हारे मन में अभी भी यह है। तुम इतनी देर से उसे ढो रहे हो, इसने तो वहां रखा और भूल भी गया। सुनो, मैं तुम्हें परिणामों की निर्मलता के लिए यह चार उपाय बताता हूँ। 1. हमेशा मन को स्वस्त रखना, दूसरों के बारे में विकृत नहीं करना। 2. इंद्रियों पर विजय प्राप्त करना, 3. अच्छी संगती में रहना, 4. प्रार्थना करना, महात्मा बुद्ध को एक सभा में भाशन करना था। जब समय हो गया तो महात्मा बुद्ध आये और बिना कुछ बोले ही वहां से चल गए। तक्रीबन 150 के करीब श्रोता थे। दूसरे दिन तक्रीबन 100 लोग थे पर फिर उन्होंने ऐसा ही किया बिना बोले चले गए। इस बार 50 कम हो गए। तीसरा दिन हुआ 60 के करीब लोग थे महात्मा बुद्ध आये। इधर उधर देखा और बिना कुछ कहे वापिस चले गए। चौथा दिन हुआ तो कुछ लोग और कम हो गए तब भी नहीं बोले। जब पांचवा दिन हुआ तो देखा सिर्फ 14 लोग थे। महात्मा बुद्ध उस दिन बोले और चौदोहो लोग उनके साथ हो गए। किसी ने महात्मा बुद्ध को पूछा आपने चार दिन कुछ नहीं बोला। इसका क्या कारण था। तब बुद्ध ने कहा मुझे भीड नहीं काम करने वाले चाहिए थे। यहां वो ही टिक सकेगा जिसमें धैर्य हो। जिसमें धैर्य था वो रह गए। केवल भीड ज्यादा होने से कोई धर्म नहीं फैलता है। समझने वाले चाहिए तमाशा देखने वाले रोज इधर उधर ताक जाक करते हैं। समझने वाला धीरज रखता है। कई लोगों को दुनिया का तमाशा अच्छा लगता है। समझने वाला शायद एक हजार में एक ही हो ऐसा ही देखा जाता है। राजग्रह पत पर जा रहे गौतम बुद्ध ने देखा, एक ग्रहस्त भीगे वस्त्र पहने सभी दिशाओं को नमस्कार कर रहा था। बुद्ध ने पूछा, महाशय, इन छे दिशाओं की पूजा का क्या अर्थ है। यह पूजा क्यों करनी चाहिए। ग्रहस्त बोला, यह तो मैं नहीं जानता। बुद्ध ने कहा, बिना जाने पूजा करने से क्या लाब होगा। ग्रहस्त ने कहा, भन्ते, आप ही कृपा करके बतलाएं की दिशाओं की पूजा क्यों करनी चाहिए। तथागत बोले, पूजा करने की दिशाए भिन्न है। माता-पिता और ग्रहपती पूर्व दिशा है, आचार्य दक्षिन, स्त्री पुत्र और मित्र आदी उत्तर दिशा है। सेवक नीची तथा श्रवन ब्रामन उन्ची दिशा है। इनकी पूजा से लाब होता है। ग्रहस्त बोला, और तो ठीक, भन्ते, परन्तु सेवकों की पूजा कैसे? वे तो स्वय मेरी पूजा करते हैं। बुद्ध ने समझाया, पूजा का अर्थ हात जोडना, सर जुकाना नहीं। सेवकों की सेवा के बदले उनके प्रतीस नहवात सल्य ही उनकी पूजा है। ग्रहस्त ने कहा, आज आपने मुझे सही दिशा का ज्यान कराया। शिंता, भृणा और ईश्या को दूर करते हैं गौतम बुद्ध के अनमोल विचार। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार, गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भास सिखाया। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सखल और आगे बढ़ने की प्रेडना देते हैं। गौतम बुद्धा के अनमोल विचार, महात्मा गौतम बुद्ध बौध धर्म के संस्तापक थे। उनका असली नाम सिधार्प था। गौतम बुद्ध का जन्म नेपास धितलुमिनी में 563 विन इसा पूर्व में एक राच परिवार में हुआ था। एक राच परिवार जन्म लेने के बाद भी उन्होंने अपना पूरा जीवन समाज कल्यान और ध्यान में लगा दिया। गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में हमेशा लोगों को अहिंसा और करुना का भास सिखाया। गौतम बुद्ध के अनमोल विचार आज भी लोगों को जीवन में सफल और 1. जीवन में हजारों लड़ा या जीतने से बहतर स्वयम पर विजय प्राप्त करना है। यदि स्वयम पर विजय प्राप्त कर लिया तो फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी। इसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता। 2. बुद्ध कहते हैं कि इंसान जैसा सोचता है, उसकी सोच जैसी होती है वह वैसा ही बना जाता है। कोई मनुष्य बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे कष्ठ ही मिलता है। वहीं यदि कोई व्यक्ति शुद्ध विचारों के साथ बोलता या काम करता है, त प्रेम से दुनिया की हर बड़ी चीजों को जीता जा सकता है. 4. भविश्य के बारे में सपने देखकर अभी से मत उलजो. भूतकाल के समय को याद करके पच्चताने से अच्छा है, अपने वर्तवान में खुश रहो. खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका यही है. बुद्ध के अनुसार जंगली जानवर की अपेक्षा कप्टी और दुष्ट मित्र से डरना चाहिए. जंगली जानवर आपकी शरीर को नुकसान पहुँचा सकता है, लेकिन बुरा मित्र आपकी बुद्धी को नुकसान पहुँचाता है. 1. यदि किसी समस्या का समाधान मिल सकता है तो चिंता किस बात की जाए. यदि आपकी समस्या का समाधान नहीं भी मिल रहा है तो चिंता करने से आपको कोई लाब नहीं मिलेगा. चू, विना स्वास्थे के जीवन बिलकुल बेकार है, वह केवल एक पीडा की स्थिती और मौत के समान जीवन है अगर आप सच में खुद से प्यार करते हैं तो आप कभी भी किसी को दुख नहीं पहुचा सकते फो, यदि आप अपना मार्ग नहीं बदलेंगे, तो निश्चित ही आप वही पहुच चाएगे जहां से आप जा रहे हैं फाइव, बुध का कहना था कि मैं कभी नहीं देखता कि क्या किया जा चुका है मैं हमेशा यह देखता हूँ कि अभी और क्या किया जाना बाकी है आप चाहे जितना भी शान्ती को तालाश ले, लेकिन असली शान्ती आपको अपने ही अंदर मिल सकती है 7. ख्रोध को शांती से जीतो, बुराई को अच्छाई से जीतो और जूट बोलने वालों को सच बोल कर जीतो 8. जैसे मुम्बती के बिना आग नहीं जलती उसी प्रकार मनुश्य भी अध्यात्मिक जीवन के बिना नहीं जी सकता 9. यदि आप मौक्ष पाना चाहते है थे उसके लिए आपको स्वयन ही अपने मन को काबू कर प्रयास करने होंगे 10. जब आप ख्रोध करते है तो उससे आपका ही नुकसान होता है 11. हजारों लड़ाई लड़ने से अच्छा है 12. अगर लापरवा होते है तो नरम खाव से भी हाथ छिल सकते है 14. हमारा शरीर सबसे जरूरी है इसलिए इसे हमेशा अपने शरीर को स्वस्त रखें और इसका पूरा ख्याल रखे 15. अगर आप सही दिशा में चल रहे हैं तो आपका काम है उस रास्ते में निरंतर करना 16. जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वह सीखने की कोशिश नहीं करते जबकि समझदार इंसान हमेशा निडर और साहसी होता है जो समय आने पर ही बोलते हैं 17. अगर बुराई को मार देनी है तो अच्छाई को बढ़ावा दीजिए और खुद के अंदर अच्छे विचार रखे 19. खुशी पाने का कोई भी रास्ता नहीं है बलकि खुद खुश रहना सबसे बड़ी खुशी होती है 20. अपनी मंजिल खुद ही ढूंड़े और उसका रास्ता भी खुद ही दे करे 21. हमेशा सोच समझ कर ही दूसरों पर भरोसा करे 22. ज्यानी व्यक्ती की कभी भी मृत्यों नहीं होती उनका ज्यान का प्रकाश हर चगह मौजूद होता है 23. पूरी दुनिया में अंधेरा चाहे कितना भी जोड लगा ले लेकिन एक मौमबत्ती की रोशनी को वह कभी नहीं मिटा सकता 24. हमारा दिमाग ही सब कुछ है जैसा हम सोचते हैं वैसा हमारे साथ होता था 25. बुरे व्यक्ती को अच्छाई से भी जीता जा सकता है 26. जो आज हम कर रही हैं वही हमारे लिए सबसे ज्यादा इहम होता है 27. हर इंसान को सजा से डर लगता है सभी लोग मौद से डरते हैं सभी को अपने सामान समझे किसी को छोटा न समझे किसी भी जीव जन्तु को ना मारे 28. हमारी इच्छाएं हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है इसलिए खुद पर काबू रखे ज्यादा पाने का प्रयास न करें 29. हमारी जीब एक हतियार के समान है जो इंसान को उसका खून निकाले बिना ही उसे खायल कर देती है 30. आप चाहे कितनी भी अच्छी बातों को पढ़लो या फिर सुनलो जब तक आप इन बातों का अमल नहीं करते तब तक इन बातों का कोई फायदा नहीं है 31. अतीद के बारे में मत सोचो और नहीं भविश्य के बारे में सोचो वर्टमान में जीओ 32. हर सुभे हर इनसान जनल लेता है आज हम पूरे दिन में क्या करेंगे या बहुत माइने रखता है 33. एक दिन एक जीवन को बदल सकता है उसी तरह एक जीवन पूरे विश्व को बदल सकता है 34. हम अपने भाग्य के मालिक खुद है हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले ही हमारी मृत्यू होती है इसलिए खुद का रास्ता खुद ही चुने 35. जो व्यक्ति जागा हुआ है उसके लिए रात बहुत लंबी है जो ठका हुआ है उसके लिए तूरी बहुत लंबी है जो मूरफ धर्म नहीं जानता उसके लिए जीवन ही लंबा है 36. व्यापती के लिए जुनून से बढ़तर कोई आग नहीं, उसी तरह मूर्खता जैसा कोई जाल नहीं है और लालट जैसी कोई धार नहीं है 37. अगर आपके अंदर दया नहीं है तो आपका जीवन पूरी तरह नश्ट है 38. खुशिया कभी भी पैसों से नहीं खरीदी जा सकती बलकि इस बात पर निर्भर करता है कि आप कैसा महसूस कर रहे हो आपक व्यवहार हर किसी के साथ किस प्रकार का है 39. अग्यानता ही सबसे बड़ी काली रात होती है 40. गोन-गोन से खड़ा भरता है इसलिए आपने घड़े को भरने के लिए मेहनत निमंतरन करती रहनी चाहिए परिशानियों से डरे नहीं उनका सामना करें गौतम बुद्ध को शामबी नगर में रह रहे थे वहां की रानी गौतम बुद्ध का अलग-अलग करीकों से अपमान करती थी रानी ने अपने कुछ लोग बुद्ध को अपमानत करने के लिए और परिशान करने के लिए उनके पीछे लगा दिये थे रानी के आदेश पर वे सभी लोग बुद्ध का विरोध कर रहे थी, लेकिन बुद्ध ने किसी से कुछ नहीं कहा उस समय बुद्ध के साथ उनका एक शिश्य भी था, उसका नाम था आनंद आनंद ने बुद्ध से कहा, मैं लगातार देख रहा हूँ कि ये लोग जान बूझ कर हमारा अपमान कर रहे हैं जहां हमारा अपमान होता है, ऐसी जगे हमें नहीं रुपना चाहिए बुद्ध ने आनंद से पूछा, हम कहा जाएंगे आनंद ने कहा, किसी और जगे चले जाएंगे, जहां ऐसे लोग ना हो बुद्ध बोले, अगर वहाँ भी ऐसी ही परिशानियों बनी, तो फिर कहा जाएंगे? और हम कब तक भागते रहेंगे? अपमान भी एक समस्या है हम अहिंसा, धैरे के साथ विनम्रता और शालिंता से ऐसे लोगों का सामना करेंगे बुद्ध की सीख परिशानिया हर जगर हैं, हम परिशानियों से बच नहीं सकते इसलिए समस्या चाहिए कैसी भी हो, हमें उसका सामना करना चाहिए किसी व्यक्ति के लिए पहले से ही कोई राय ना बनाए। कौतम बुद्ध गा एक खास शिश्य धमाराम आश्रम में अपना काम करता और काम पूरा होने के बाद वह इकांट में चला जाता था। वह किसी से ज्यादा बात चीट भी नहीं करता था। जब धमाराम इकांट में ज्यादा रहने लगा तो अन्य शिश्यों को लगा कि इसे घमंड हो गया है। शिश्यों ने बुद्ध से धमाराम की शिकायते करनी शुरू कर दी। एक दिन बुद्ध ने धमाराम से सभी शिश्यों के सामने पूछा तुम ऐसा क्यों करते हो। धमाराम बोला आपने कहा ह कि कुछ दिनों में आप ये संसार छोड़े देंगे तो मैंने ये विचार किया है कि जब आप चले जाएंगे तो हमारे पास सीखने के लिए क्या रहेगा? इसलिए मैंने ये तय किया कि मैं एकान्त और मौन को समझ लूँ, ठीक से सीख लूँ. ये दो काम आपके जीते जी मैं करना चाहता हूँ. बुध्ध ने अन्य शिश्यों से कहा, तुम सभी ने देखा कुछ और समझा कुछ. तुमारी आदत है कि तुम दूसरों की बुराई करते हो, इसलिए तुम सभी ने धमाराम की अच्छी बात को भी गलत रूप मिलिया. बुध की सीख हमें किसी व्यक्ति को ठीक से जाने बिना उसके बारे में कोई राय नहीं बनानी चाहिए. अगर कोई अच्छी बात सीखना चाहते हैं तो घमन छोड़ दे. एक दिन बुध की शिश्य आनन्द ने पूछा, आप प्रवचन देते समय उंचे स्थान पर बैठते हैं और सुनने वाले नीचे बैठते हैं. ऐसा क्यों? बुध ने आनन्द से कहा, एक बात बताओ, क्या तुमने कभी किसी जर्ने से पानी पिया है? आनन्द बोला, हाँ, मैंने जर्ने से पानी पिया है. बुध ने पूछा, तुमने पानी कैसे पिया? आनन्द ने कहा, जर्ना उपर से बह रहा था, मैं जर्ने के नीचे खड़ा हो गया और पानी पी लिया बुद्ध बोले अगर ज़रने से पानी पीना है तो नीचे ही खड़े होना पड़ेगा जो सत्संग कथा या प्रवचन होता है उसमें कहने वाला उपर बैठता है उस कथा का संदेश ग्रहन करना है तो सुनने वाले को नीचे ही बैठना होगा से पहले अहंकार छोड़ देना चाहिए। इसके बाद विनम्रता के साथ ही अच्छी बातों को जीवन में उतारा जा सकता है। गौतम बुद्ध की कहानी, दान की महिमा, भगवान बुद्ध कर जब पागली पुत्र में शुभागमन हुआ, तो हर व्यक्ति अपने अपने सामपतिक स्थिती के अनुसार उन्हें उभार देने की योजना बनाने लगा। राजा बिम्विसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रत्न उन्हें पेश किये। वुद्ध देव ने सबको एक हाथ से सहर्श स्थिकार किया। इसके बाद मंत्रियों, सेठों, साहुकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अर्पित किये और वुद्ध देव ने उन सबको होने की कारण मैं सत्खाए फल को ही ले आई हूँ। यदि आप मेरी इस तुछ भेट स्विकार करें, तो मैं अहो भाग्य समझूंगी। भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल ग्रहन किया। राजा बिम्विसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुद्ध को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया। ऐसा क्यों? यह सुन बुद्ध देव मुस्कराय और बोले, राजन, आप सबने अवर्ष्य बहु मूले उपहार दिये हैं किन्तु यह सब आपकी संपत्ति का दस्वा हिस्सा भी नहीं है। आपने यह दान दीनों और गरीबों की कोई लालसा नहीं है। यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले हृदय से, दोनों हाथों से स्विकार किया है। गौतम बुद्ध की कहानी, जीवन में सब्र का महत्व, बहुत पुरानी बात है। जब महात्मा गौतम बुद्ध पूरे भारतवर्ष में घूम घूम कर बौ जीवन ने एक शिश्य को पास के गाउं से पानी लाने के लिए कहा। शिश्य जब गाउं में पहुचा तो उसने देखा कि वहाँ एक छोटी सी नदी पह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्त्र साफ कर रहे थे और कई अपने गायों को नहला रहे थे। इस कारण नद के पानी का ये हाल देख लगा कि गुरुजी के लिए ये गंदा पानी ले जाना उचित नहीं होगा। इस तरहे वह बिना पानी की ही वापस आ गया। लेकिन इधर गुरुजी का तो प्यास से गला सूखा जा रहा था। इसलिए पुन्हें उन्होंने पानी लाने के लिए दूसरे शिष्य को भेजा। इस बार वह शिष्य उनके लिए मट्के में पानी भर कर ले आया। यह देख महात्मा बुद्ध थोड़ा आश्चरेच कित हुए। उन्होंने शिष्य से पूछा गाव में बहने वाली नदी का पानी तो गंदा था फिर ये पानी कहां से शिष्य बोला, हाँ गुरुजी, उस नदी का जल सच में बहुत कंदा था परन्तु जब सभी अपना कारे खत्म करके चले गए तब मैंने कुछ तेर वहां ठैर कर पानी में मिली मिट्टी को नदी के तल में बैठने का इंतजार किया। जब मिट्टी नीचे बैठ गई तो यह अमेशर शुद बना रहता है परन्तु अनेकों बार जीवन में हैसे भी ख्षनाते हैं जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से खिर जाता है ऐसे अवस्था में जीवन समान या पानी भी गंदा लगने लगता है। गौतम बुद्ध की कहानी अपने दुखों का भगवान बुद्ध एक नगर में भ्रमन कर रहे थे। उस नगर के आमनाग्रिकों के मन में बुद्ध के विरोधियों ने यह बात बैठा दी थी कि वह एक ठोंगी है और हमारे धर्म को भरष्ट कर रहा है। इस वजए से बहां के लोग उन्हें अपना दुश्मन मानते थ जब नगर के लोगों ने बुद्ध को देखा तो उन्हें भला पुरा कहने लगे और बद्धुआएं देने लगे। गौतम बुद्ध नगर के लोगों की उलाहने शांती से बिना कुछ बोले सुनते रहे लेकिन जब नगर के लोग बोलते थक गए तो महात्मा बुद्ध नहीं कर रहे हैं। हम तो तुम्हें गालियां दे रहे हैं। क्या तुम पर इसका कोई असर नहीं होता। बुद्ध बोले आप सब मुझे चाहे जितनी गालियां दो मैं उन्हें सीकारूंगा ही नहीं। आपके गालियां देने से मुझ पर कोई असर नहीं पड़ता जब तक क कि मैं उन्हें स्विकार नहीं करता। बुद्ध आगे बोले और जब मैं इन गालियों को स्विकार ही नहीं करूंगा तो यह कहां रह जाएगी। निश्चित ही आपके पास। बुद्ध की सीख बुद्ध के जीवन का यह छोटा सा प्रसंग हमारे जीवन में एक नया परिवर्तन ला सकता है क्योंकि बहुत से लोग अपने दुखों का कारण डूसरों को मानते हैं। जो की अच्छी बात नहीं है। ऐसा कर हम स्वयम के लि गौतम बुद्ध एक काउं में धर्म सभा को संबोधित कर रहे थे। लोग अपने विभिन परिशानियों को लेकर उनके पास जाते और उसका हल लेकर खुशी-खुशी वहां से लोटते। उसी गाउं के सड़क के किनारे एक गरीब रत्ती बैठा रहता तथा महात्मा कि क्यों न वो भी अपनी समस्या को बुद्ध के समक्ष रखे? मन में यह विचार लिए वह भी महात्मा बुद्ध के पास पहुचा. लोग लाइन से खड़े होकर अपनी समस्या को बता रहे थे. जब उसकी बारी आई तो उसने सबसे पहले महात्मा बुद्ध को प्रनाम क किया और फिर कहा, भगवान इस गाउ में लगभग सधी लोग खुश और सम्रिध है. फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ? इस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, तुम गरीब और निर्धन इसलिए हो क्योंकि तुमने आज तक किसी को कुछ दिया ही नहीं. इस पर वे गरी व्यक्ति बड़ा आश्चरे अच्कित हुआ और बोला, भगवान, मेरे पास भला दूसरों को देनी के लिए क्या होगा? मेरा तो स्वयम का गुजारा ही बहुत मुश्किल से हो पाता है. लोगों से भीक मांग कर अपना पेड भरता हूँ. भगवान बुद्ध कुछ तेर शांत रहे, फिर बोले तुम बड़े अज्ञानी हो. और उके साथ पाटनी के लिए ईश्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है. मुस्कुराहट दी है जिससे तुम लोगों में आशा का संचार कर सकते हो. मुक्तिया है ताकि लोगों से दो मीठे शब बोल सकते हैं, उन मन में निर्धंता का भाव उत्पन्न होने दो गरीदी अपने आप दूर हो जाएगी. भगवान बुद्ध का संदेश सुनकर उस आदमी का चहरा चमक उठा उसने इस उपदेश को अपने जीवन में उतारा जिससे वह फिर कभी दुखी नहीं हुआ. बुद्ध की सीक बु इसे निकाल दो. खभी भी मन में निर्धंता का भाव उत्पन्न होने दो गरीदी अपने आप दूर हो जाएगी. एक व्रिध भिक्षू और एक युवा भिक्षू दोनों नदी किनारे से चले जा रहे थे. तभी उन्होंने देखा कि एक यूवती नदी में डूब रही है और बचाओं बचाओं के लिए आवाज दे रही है. युवा भिक्षू तुरंथ नदी में कृदा और युवती को नदी से बाहर निकाल लाया. इस तरह से उसने उस युवती को बचा लिया. इतने में व्रिध भिक्षू गरम हो गये. अरे, तुमने उस महिला को चू लिय अब मैं तुम्हें बुध से कहूंगा और तुम्हें दंड प्रायश्चित दिलवाऊंगा दोनों बुध के सामने पहुँचे वृध भिक्षु ने कहा भनते इसको दंड मिलना चाहिए बुध ने पूछा क्यों? वृध भिक्षु ने कहा इस बात का कि इसने यूवती को उठा कर नदी से बाहर रखा इसने उसे छू लिया, इसका ब्रहमचर्य नहीं रहा इसलिए इसे प्रायश्चित मिलना चाहिए बुध ने कहा प्रायश्चित पहले तुम ले लो मैं, मैं किस बात का प्रायश चितलू, विसमय से उसने पूछा बुद्ध ने कहा, इसने तो उस महिला को उठा कर वहां ही रख दिया पर तुम तो उसे अपने मानस में उठा कर यहां तक ले आए तुम्हारे मन में अभी भी यह है तुम इतनी देर से उसे ढो रहे हो, इसने तो वहां रखा और भूल भी गया सुनो, मैं तुम्हें परिणामों की निर्मलता के लिए यह चार उपाय बताता हूँ 1. हमेशा मन को स्वस्त रखना, दूसरों के बारे में विकृत नहीं करना 2. इंद्रियों पर विजय प्राप्ट करना 3. अच्छी संगती में रहना 4. प्रार्थना करना महात्मा बुद्ध को एक सभा में भाशन करना था जब समय हो गया तो महात्मा बुद्ध आये और बिना कुछ बोले ही वहां से चल गए तक्रीबन 150 के करीब श्रोता थे दूसरे दिन तक्रीबन 100 लोग थे पर फिर उन्होंने ऐसा ही किया बिना बोले चले गए इस बार 50 कम हो गए तीसरा दिन हुआ 60 के करीब लोग थे महात्मा बुद्धाय इधर उधर देखा और बिना कुछ कहे वापिस चले गए महात्मा बुद्ध उस दिन बोले और चौदोहो लोग उनके साथ हो गए। किसी ने महात्मा बुद्ध को पूछा आपने चार दिन कुछ नहीं बोला। इसका क्या कारण था। तब बुद्ध ने कहा मुझे भीड नहीं काम करने वाले चाहिए थे। यहां वो ही टिक सकेगा जिसमें धैर्य हो। जिसमें धैर्य था वो रह गये। केवल भीड ज्यादा होने से कोई धर्म नहीं फैलता है। समझने वाले चाहिए तमाशा देखने वाले रोज इधर उधर ताक जाक करते हैं। समझने वाला धीरज रखता है। कई लोगों को दुनिया का तमाशा रहे गौतम बुध्ध ने देखा, एक ग्रिहस्त भीगे वस्त्र पहने सभी दिशाओं को नमस्कार कर रहा था। बुध्ध ने पूछा, महाशय, इन छे दिशाओं की पूजा का क्या अर्थ है? यह पूजा क्यों करनी चाहिए? ग्रिहस्त बोला, यह तो मैं नहीं जानता। बुध्ध ने कहा, बिना जाने पूजा करने से क्या लाब होगा? ग्रिहस्त ने कहा, भनते, आप ही क्रिपा करके बतलाएं की दिशाओं की पूजा क्यों करनी चाहिए? तथागत बोले, पूजा करने की दिशाएं भिन्न हैं. माता-पिता और ग्रहपती पूर्व दिशा है, आचार्य दक्षिन, स्त्री-पुत्र और मित्र आदी उत्तर दिशा है. सेवक नीची तथा श्रवन ब्राहमन उन्ची दिशा है. इनकी पूजा से लाब होता है. ग्र सेवकों की पूजा कैसे? वे तो स्वय मेरी पूजा करते हैं. बुद्ध ने समझाया, पूजा का अर्थ हात जोडना, सर जुकाना नहीं. सेवकों की सेवा के बदले उनके प्रतीस नहवात सल्य ही उनकी पूजा है. ग्रिहस्त ने कहा, आज आपने मुझे सही दिशा का ज् झाल